यदि नवोदय विद्यालय entrance exam को पास करना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देख लेना, क्योंकि जब आप एग्जाम देने जाओगे तो आपको ऐसा ही एक पेपर आपके सामने देखने को मिलेगा। जब आप एग्जाम देख करके आओगे और उसके बाद अगर आपने ये वीडियो देखा तो फिर पछताओगे कि काश की ये वीडियो एग्जाम से पहले देख लिया होता और पूरा देख लिया होता। इस वीडियो में हम नवोदय विद्यालय entrance exam के लिए guess paper के बारे में बात करने वाले हैं, मतलब कि Model Paper के बारे में बात करने वाले हैं। ये Model Paper, ये guess paper बहुत ही सोच समझ के बनाया गया है। नवोदय विद्यालय के पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर्स सबको देख करके इस पेपर को बनाया गया है एंड इसी प्रकार का या फिर यही पेपर मान लो आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए मैं कह रहा हूं बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है, सो अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड जिस किसी क्वेश्चन का उत्तर आपको आ रहा है एंड आप अगर ये वीडियो यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में उत्तर जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, आपका हार्दिक स्वागत है इस guess paper के वीडियो में। सिक्स का मैं आज आपको बताने वाला हूं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप अगर जवाहर नवोदय विद्यालय entrance exam की घर बैठे प्रिपरेशन या फिर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमारा एक एंड्रॉइड एप्लीकेशन है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाइए और सर्च कर दीजिए All Rounder BSS, उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर दीजिए एंड घर बैठे अपनी प्रैक्टिस या फिर प्रिपरेशन स्टार्ट करने के लिए हमारे कोर्सेज को आज ही रजिस्टर कीजिए। साथ ही साथ इस यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, पास में आए बेल आइकन के ऊपर ऑल प्रेस नहीं किया है तो जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए अब ज्यादा बात नहीं करेंगे, सीधा चलते हैं क्वेश्चन पेपर की ओर। सबसे पहला जो आपका सेक्शन होता है वो होता है मानसिक योग्यता, मतलब कि मेंटल एबिलिटी, ठीक है। इसके आपको 40 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, जहां पर 50 मार्क्स, 50 नंबर आपको देखने को मिलते हैं। चलिए, इसमें सबसे पहला जो भाग होता है, क्योंकि मैं आपको बता दूं मानसिक योग्यता में 10 भाग, भाग होते हैं, ठीक है। उन 10 भागों में हर भाग में चार चार क्वेश्चन, मतलब कि कुल मिलाकर 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहला भाग कुछ इस प्रकार से होता है, जहां पर आपको इस प्रकार से क्वेश्चन दिया जाता है। यह है क्वेश्चन हिंदी मीडियम में एंड ये है क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में। एक बार क्वेश्चन को सही से पढ़ लेना, क्योंकि यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं ओड वन आउट के बारे में, मतलब कि असंगत को छांटना। सबसे पहला हमारा कॉन्सेप्ट है, इसका सबसे पहला क्वेश्चन है, जैसे कि देखिए आपके सामने क्या है, चार ऑप्शन है। इन चारों ऑप्शन में से हम किसको चूज करते हैं बेटा, देखिए ध्यान दीजिएगा। यहां पर क्या हो रहा है कि एक सर्किल है, एक स्क्वायर है एंड एक स्टार है। सर्किल देखिए हर किसी में सेम चीज है, बिल्कुल सेम है गुरुजी, एकदम सेम है, कोई ज्यादा बदलाव नहीं है, ठीक है। लेकिन अभी हम लोग इसके अंदर क्या कर सकते हैं, कोई ना कोई चेंज तो इसके अंदर हमें देखने को मिलेगा ही मिलेगा।
देखिए मैं आपको दिखाता हूं, यहां पर देखिए आप, ये स्टार, स्टार के जस्ट पीछे है कौन? सर्किल। स्टार के पीछे कौन है? सर्किल है। यहां पर भी स्टार के जस्ट पीछे कौन है? सर्किल। यहां पर भी स्टार के जस्ट पीछे कौन है? सर्किल। लेकिन स्टार के यहां पर देखिए, स्टार के पीछे कौन है? स्क्वायर है, एक वर्ग है, ठीक है। तो हम यूं घूम रहे हैं, यूं, ठीक है। अगर आप इस प्रकार से घूमोगे तो, तो भाई साहब यहां पर ये मिल जाएगा, लेकिन हमें ऐसे घूमना है ना, ऐसे घूमना है। जब हम ऐसे घूमते हैं तो स्टार के जस्ट पहले कौन है? सर्किल है। यहां पर भी सर, कौन है? पहले सर्किल है। यहां पर भी कौन है? सर्किल है। लेकिन यहां पर देखिए जब हम घूमते हैं तो सबसे पहले कौन आता है? ये आता है, लेकिन सर्किल इसके पीछे रह जाता है। इस कारण से डी अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं आज के हमारे दूसरे प्रश्न के बारे में, जहां पर आपको कुछ देखने को मिल रहा होगा। यहां पर सिर्फ इसका एक भाग जो है, एक जो है भाग उस साइड इस प्रकार से आकृति बनाई हुई है। देखिए ये वाली आकृति, ठीक है, इसमें भी एक ही साइड में है, इसमें भी एक ही साइड में है, लेकिन इसको आप देखिए ऊपर और नीचे दोनों साइड में इस प्रकार की आकृति मतलब कि डायग्राम बनाया हुआ है। इस कारण से डी अपना सही उत्तर हो जाता है। चलिए बेटा बात करते हैं आज के हमारे तीसरे प्रश्न के बारे में। क्या कहता है हमारा तीसरा प्रश्न? देखिए इसके अंदर ये जो लाइन है ये इस प्रकार से घूम रही है, इसके अंदर भी ये कुछ इस प्रकार से घूम रही है, इसके अंदर भी ये कुछ इस प्रकार से घूम रही है, लेकिन इसके अंदर उल्टी घूम रही है, ये आपको पता चल चुका होगा। बाकी सब में यूं घूम रही है, जिस प्रकार से घड़ी घूमती है ना, घड़ी के हिसाब से ये सारी की सारी घूम रही है, ये, ये और ये। लेकिन सी जो है ये उल्टा घूम रहा है, इस कारण से सी अपना उत्तर हो गया। आइए हम लोग बात करते हैं चौथे प्रश्न के बारे में। यहां पर क्या है? ए एफ जेड ई। अब बहुत सारे बच्चे यहां पर क्या कैलकुलेट करते हैं कि A E I O U, A E I O U, ये वॉवल्स होते हैं। तो बच्चे इसके ऊपर फोकस करते हैं कि भाई कोई ना कोई एक ऐसा होगा जो वोवल होगा, बाकी सारे वोवल नहीं होंगे तो हम उसको चूज कर लेंगे। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर ए भी है ई भी है, तो भाई दो दो तो वोवल है, दो दो कॉन्सोनेंट्स है। तो भाई साहब वो वाली ट्रिक अब यहां पर काम नहीं आएगी। तो यहां पर कौन सी ट्रिक काम आएगी, चलिए हम उसके ऊपर ध्यान देते हैं कि यहां पर गुरुजी कौन सी ट्रिक काम में आएगी। देखिए इसका जो मिरर इमेज होता है, मिरर इमेज क्या होता है? दर्पण प्रतिबिंब। कांच के अंदर ये चीज कैसे दिखेगी भाई साहब? जब कांच के अंदर ए को देखते हो ना तो उसके अंदर कोई चेंज नहीं आता, जैसा है वैसा का वैसा दिखेगा। कांच के अंदर जब आप एफ को देखते हो तो एफ उल्टा हो जाता है, जेड को देखते हो तो जेड भी उल्टा हो जाता है, ई को देखते हो तो ई भी भाई साहब उल्टा हो जाता है। तो भाई साहब एफ, जेड और ई मिरर के अंदर, कांच के अंदर उल्टे हो जाते हैं, घूम जाते हैं, लेकिन ए के अंदर कोई बदलाव नहीं आता, इस कारण से ए अपना एकदम सही उत्तर है। तो इस प्रकार से भी डीपली हमें सोचना पड़ सकता है। हालांकि ये क्वेश्चन तो है ओड वन आउट का, मतलब कि असंगत को छांटना, लेकिन दर्पण प्रतिबिंब भी यहां पर काम कर रहा है। तो जो एग्जामिनर होता है वो कुछ इस प्रकार से भी क्वेश्चंस पूछ सकता है। चलिए भाई बात करते हैं दूसरे भाग के बारे में। दूसरा भाग हमें क्या कहता है, प्रश्न संख्या पांच से लेकर आठ तक कुछ इस प्रकार से है। एंड जो बच्चे इंग्लिश मीडियम से हैं उनको क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जाएगा। चलिए, जब ये आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया उसके बाद क्या होता है, देखिए ये है सिमिलर फिगर, मतलब कि समान आकृति, सेम का सेम दिखना, हूबहू दिखना। चलिए इसके जैसा जैसा कौन दिख रहा है भाई, देखिए इसमें यहां पर ये लाइन यूं है, इसमें सीधी है, यहां पर सीधी है, यहां पर यूं है। चलिए भाई यहां पर दोनों की दोनों इस प्रकार से है, गलत हो गया। चलिए यहां पर ये वाली लाइन सीधी है लेकिन मुझे ये वाली लाइन इस प्रकार से चाहिए, तो ये भी गलत हो गया। चलिए ये वाला देखिए सही है, सही है भाई साहब, ये वाली सही है और ये वाली सही। देखिए एकदम सी अपना एकदम एग्जैक्टली मैच कर रहा है इसके, इस कारण से सी अपना सही उत्तर हो गया। चलिए हम लोग बात करते हैं छठे प्रश्न के बारे में। छठा प्रश्न क्या कहता है, इसके जैसा का जैसा कौन सा दिखता है भाई, इसके जैसा का जैसा मुझे दिखता है आ, ओ हो हो दोनों के दोनों सेम दिख रहे हैं ना भाई। देखिए ऑप्शन नंबर सी और डी, इसके अंदर कोई चेंज है क्या? अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे नहीं सर कोई चेंज नहीं है, लेकिन है चेंज। आप थोड़ा सा फोकस कीजिए, यहां पर ये जो लाइन बनी हुई है इसके अंदर ये पूरा का पूरा काले कलर से भरा हुआ है, लेकिन इसके अंदर देखिए आप ये इस प्रकार से बनी हुई है, इसको काला नहीं किया गया है, इस कारण से ये भी गलत हो गया। डी अपना एकदम सही उत्तर हो गया। चलिए सातवें प्रश्न के बारे में बात करें, ये किताब जैसी यहां पर है वैसी की वैसी किताब यहां पर भी बनी हुई है, इस कारण से बी अपना एकदम सही उत्तर हो गया। इसका तो भाई साहब पूरा का पूरा थोपड़ा ही चेंज है, इसका और इसका लगभग मैच कर रहा है, लेकिन यहां पर देखिए तीन तीन पेज खुले हुए हैं, लेकिन यहां पर दो पेज ही खुले हुए हैं, इस कारण से ये गलत हो गया। एंड जो है सी सॉरी सी नहीं बी अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं आठवें प्रश्न के बारे में। जिस किसी को उत्तर आ रहा है, अगर आप यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ, वीडियो को लाइक करो, आपका कोई क्वेश्चन है तो पूछो, जो अपने दोस्त हैं उनको व्हाट्सएप के ऊपर शेयर करो, प्लीज जरूर कीजिए ये सब चीजें, ठीक है भाई। चलिए हम लोग बात करते हैं इस प्रश्न के बारे में, सिमिलर फिगर मतलब कि समान आकृति। देखिए अब ऐसा कैसा हमें बनाना है, देखिए इसमें सबसे पहला ऊपर की साइड ब्लैक हुआ है, बाकी नीचे वाला ब्लैक है, नीचे वाला ब्लैक है। चलिए इसी एक लाइन के ऊपर फोकस करते हैं एंड सब चेक करते हैं। देखिए यहां पर तीनों के तीनों नीचे वाले ब्लैक है, देखिए ये भी ब्लैक, ये भी ब्लैक, ये भी ब्लैक, तो ये गलत हो गया। यहां पर तीनों के तीनों ऊपर वाले ब्लैक है, देखिए ऊपर वाला ब्लैक है ना, ये देखिए ये, तो ये भी गलत हो गया। यहां पर तीनों के तीनों नीचे वाले ब्लैक है, तो ये भी गलत हो गया। तो कौन सा हो गया सही भाई साहब? ए अपना ऑटोमेटिक सही हो गया। पूरा का पूरा हमें चेक करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक लूप होल निकालना पड़ेगा, एक गलती हमें निकालनी पड़ेगी और वही अपना सही उत्तर हो जाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं आज के हमारे तीसरे भाग के बारे में, मानसिक योग्यता का तीसरा भाग, जहां पर इस प्रकार से क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं। आइए हम लोग बात करते हैं सबसे पहले इसके क्वेश्चन के बारे में। इस पैटर्न को पूरा करने के लिए क्या आएगा यहाँ पर देखिए, सबसे पहले ये गोल हो जाएगा, यहां से भी ये गोल हो जाएगा एंड फिर क्या होगा, नीचे आएगा एंड इस साइड जाएगा। ठीक है भाई, तो इस प्रकार से हमारा डायग्राम जो है वो बनना चाहिए। तो कौन सा डायग्राम बन रहा है इस प्रकार से, देखिए गुरुजी, ये वाला तो भाई साहब उल्टा जा रहा है, इस साइड जा रहा है, नहीं चाहिए हमें। ये वाला भाई साहब जा रहा है एकदम सही है एंड ये और ये दोनों के दोनों सही आ रहे हैं, देखिए सेम आ रहे हैं एंड ये वाला मैच नहीं कर रहा है। अब इनमें से कौन सा चूज करना है, देखिए यहाँ पर दो दो लाइन है, एक लाइन और दूसरी लाइन, लेकिन यहाँ पर देखिए सिर्फ एक लाइन बहुत ज्यादा पीछे ले ली गई है ना, दूसरी लाइन बहुत ज्यादा पीछे ले ली गई, लेकिन मुझे इतनी पीछे, ये इतना गैप मुझे नहीं चाहिए, इस कारण से ये गलत हो गया और सी अपना एकदम सही उत्तर हो गया। चलिए हम लोग बात करते हैं दसवें प्रश्न के बारे में। दसवां हमारा प्रश्न क्या कहता है, आ, सबसे पहले सीधी लाइन खींच दीजिए, ठीक है। अभी ये देखिए ये दोनों एक दूसरे के उल्टे हैं, ये इस साइड जा रहा है, ये इस साइड जा रहा है, तो अगर ये इस साइड है तो दूसरा उस साइड जाएगा। तो ये वाला भाग जो है इसको हमें ब्लैक करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, ब्लैक करना पड़ेगा। चलिए हमने इस वाले भाग को ब्लैक कर दिया एंड ये वाला लाइन पूरी की पूरी खींच दी एंड ये कुछ इस प्रकार से डायग्राम हमारा बनना चाहिए। ठीक है, चलिए देखिए कौन सा बन रहा है गुरुजी। गुरुजी के सामने तो भाई साहब यही बन रहा है, सी एकदम अपना मैच कर रहा है, आप देख लीजिए बिल्कुल एग्जैक्टली मैच कर रहा है। आइए हम लोग ग्यारहवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं। क्या कहता है आज का हमारा ग्यारहवां प्रश्न, इसको हम लोग पूरा करते हैं तो क्या आएगा, देखिए कुछ इस प्रकार से हमारा डायग्राम बनना चाहिए, हमारी आकृति जो है बननी चाहिए। तो कौन सा बनेगा, चलिए मैं एक बार देखता हूं, अगर मैं इसको यहां से उठा सकता हूं तो। नहीं, अकेले को तो नहीं उठा, उठा सकता हूं मैं, लेकिन फिर भी ओके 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 नहीं उठा सकता तो भाई साहब कोई बात नहीं, हमें उठाना ही नहीं है आपको। <laughs> ठीक है, चलिए तो क्या होगा बेटा, यहाँ पर यहाँ पर अपना सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। हालांकि सी भी हो सकता है, लेकिन सी ने यहाँ पर एक एक्स्ट्रा लाइन खींच ली है, इस कारण से सी नहीं हुआ। ये तो भाई साहब बिल्कुल मैच नहीं कर रहा है और ये भी मैच नहीं कर रहा है, तो बी अपना एकदम जो है सही उत्तर हो गया, जो कि यहाँ पर मैच कर रहा है। चलिए हम लोग बात करते हैं बारहवें प्रश्न के बारे में। बारहवां प्रश्न क्या कहता है, यहां पर एक लाइन जो है खींच दीजिए, ठीक है, एंड अच्छा यहां पर लाइन क्यों खींचेंगे हम लोग, क्योंकि देखिए इसका और इसका देखिए आप, ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है, दोनों सेम है, ठीक है, बस उल्टे हो रखे हैं। तो जैसी चीज यहां पर हो रही है वैसे की वैसी चीज यहां पर भी होगी, इसका उल्टा बनेगा उस साइड में, ठीक है। तो उल्टा कैसे बनेगा, कुछ इस प्रकार से उल्टा बनेगा। तो अपना डायग्राम कुछ ऐसे हो जाना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है भाई, ऑप्शन नंबर बी के अंदर मैच कर रहा है। हालांकि सी भी मैच कर जाता, लेकिन सी ने यहां पर देखिए लाइन को खाली छोड़ दिया, लेकिन लाइन पूरी यहां से शुरू होनी चाहिए थी, इस कारण से गलत हो गया। आ, ये तो भाई साहब गलत ही है एंड ये भी गलत है, तो अपना बी एकदम सही उत्तर है। देखिए आपको है ना, ये आपके लिए एक यूं समझ लो कि मैं आपका एग्जाम ले रहा हूं, मैं आपको उत्तर बताऊं उससे पहले आप खुद आ, खुद का उत्तर बताओ, फिर जब मैं उत्तर बताऊं तो आप चेक करो कि हाँ आपने जो उत्तर बताया था वो सही है कि गलत है, फिर अपना स्कोर जो है उसको कैलकुलेट करो एंड स्कोर को लिखो एंड वीडियो के नीचे बताओ कि सर मुझे इस सेक्शन में इतना स्कोर मिला है। ठीक है भाई, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट हमारे चौथे भाग के बारे में। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है एंड इसको इंग्लिश मीडियम में कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है। चलिए अब जब क्वेश्चन हमारे से पूछा जा चुका है तो ये क्वेश्चन है सीरीज कंप्लीशन का, मतलब कि श्रृंखला पूर्ण करना, सीरीज को कंप्लीट करना। देखिए सबसे पहले क्या हो रहा है, इसको नीचे घुमाया गया, ठीक है, मतलब कि इस वाले को उल्टा किया गया सीधा, तो ये इस प्रकार से बन गया। फिर देखिए इसको इस साइड घुमाया गया, ठीक है, तो आप अब देखिए कि इसको सबसे पहले ऊपर रखा गया था, फिर नीचे भी रखा जा चुका है, फिर राइट में भी रखा जा चुका है, तो अब पीछे कौन बचा? आप खुद सोचिए, एक तो ऊपर नीचे दाएं बाएं, ओके, ये होता है। तो भाई साहब अपन लोग जो है ऊपर भी आ चुके हैं, ये रहा, नीचे भी आ चुके हैं, ये रहा, एंड बाएं भी हम लोग आ चुके हैं, ये रहा, सॉरी दाईं ओर, है ना। तो अब बाईं ओर पीछे बच चुका है, तो अब इस साइड ये बनेगा, ये आकृति कुछ इस प्रकार से घूमेगी। तो देखिए ये तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, अब इन दोनों में से कौन सा उत्तर होगा आप सोचिए। ये मुंह जो है ये इस प्रकार से है, तो जब ये घूमेगा तो ये मुंह इस प्रकार से हो जाएगा, लेकिन इसके अंदर आप देखिए इसके अंदर मुंह उल्टा बना हुआ है, इस कारण से ये गलत हो गया। ऑप्शन नंबर ए अपना जो है एकदम मैच करना चाहिए, आ, लेकिन नहीं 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 नहीं, ए मैच क्यों नहीं कर रहा बेटा? ए मैच इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि ये जो आंखें हैं ना, आंखें, एक आंख नीचे वाली काली है, एक ऊपर वाली काली है, एक ऊपर वाली काली है, एक नीचे वाली काली है, एक ऊपर वाली काली है, एक नीचे वाली आंख काली, मतलब कि जो आंख है उसके दो दो भाग किए गए हैं। ठीक है भाई, तो इस हिसाब से अगर मैं देखूं तो वैसे क्योंकि मेरा उत्तर एक ही बन रहा है, अगर मैं इसको उत्तर बनाऊंगा तो इसके अंदर गलती क्या है कि इसको इस प्रकार से इसने बनाया नहीं है। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहां पर जिस किसी ने ये क्वेश्चन बनाया है तो उसने कहीं ना कहीं थोड़ी सी गलती कर दी है, उसकी उससे चूक हो गई है, बाकी कुछ नहीं, उत्तर अपना ए ही है। ठीक है, उसको क्या करना था, इसको थोड़ा सा यहाँ पर काला करना था, इसको पूरा व्हाइट करना था। ठीक है भाई, तो इस प्रकार से वैसे आपके एग्जाम में जो भी 40 क्वेश्चन आपको मानसिक योग्यता के गणित के मिलेंगे ना, वो बहुत बार वेरीफाई होंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूं तो हमें इतना वक्त मिल नहीं पाता है कि हम सारे क्वेश्चंस को वेरीफाई करें, चेक करें, ठीक है। जो भी होता है हम यहाँ पर आकर आपको बता देते हैं कि भाई साहब ये गलती है, वो गलती है, ठीक है। लेकिन जब आपका एग्जाम होगा तो उसके अंदर इतनी गलतियां नहीं होगी। अगर बाई चांस ये सेम क्वेश्चन, ऐसा ऐसा क्वेश्चन ही आपको एग्जाम में मिल जाए, ऐसी गलती आपको एग्जाम में मिल जाए, तो भाई साहब जो आपको सबसे अच्छा लग रहा है, मेरे ख्याल से तो सबसे अच्छा हमें यही लग रहा है कि ये उत्तर है, तो इसको चूज कर लीजिए, आपको इसके अंदर बोनस मार्क मिलेगा। और अगर आपने इसको अटेम्प्ट नहीं किया, मान लीजिए आपने खाली छोड़ दिया, तो भाई साहब आपको बोनस मार्क भी नहीं मिलेगा। इस चीज के बारे में ध्यान रखना। चलिए हम लोग चौदहवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं, फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। चलिए सबसे पहले आप देखिए इसके अंदर हो क्या रहा है। ये वाली लाइन सीधी थी, इसको ऐसे घुमा दिया गया, यहां पर देखिए ये वाली लाइन घुमा दी गई। फिर क्या हुआ, इसके जस्ट जो पास वाली थी इसको हमने घुमा दिया, ये देखिए यहां पर घुमा दिया। अब क्या होगा, अब हम इसको घुमाएंगे, इसको घुमाकर हम यहां ले लेंगे, ठीक है भाई। तो क्या होगा, ये तीर यहां रह गया, ये तीर यहां रह गया, ये वाला गोला यहां रह गया। अब इसको हम लोग घुमाएंगे तो उस प्रकार से गोला इस साइड में बन जाएगा, जो कि अपना उत्तर कौन सा होगा बेटा, ऑप्शन नंबर डी अपना एकदम सही से मैच कर जाता है। तो आ गया समझ में। चलिए बात करते हैं पंद्रहवें प्रश्न के बारे में। क्या कहता है, सबसे पहले इस ओर घुमा था, फिर इसको नीचे घुमाया गया, फिर इसको इस साइड और घुमाया गया, अब इसको फिर से घुमाएंगे तो ये दोनों तीर जो हैं ये ऊपर चले जाएंगे एंड ये कुछ इस प्रकार से डायग्राम हमारा बनना चाहिए, जो कि ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, सी अपना एकदम मैच कर जाता है। चलिए भाई बात करते हैं सोलहवें प्रश्न के बारे में। सोलहवां प्रश्न हमें क्या कहता है, देखिए सबसे पहले ये इस प्रकार से आपके सामने बना हुआ है, ठीक है। अभी हम लोग क्या करते हैं कि इसका ये वाला एक जो भाग है इसको हम लोगों ने काट दिया। यहां पर देखिए सेकंड स्टेप के अंदर ये वाला भाग काट दिया, थर्ड स्टेप के अंदर ये वाला भी काट दिया। देखिए सबसे पहले हमने यहां से काटा, फिर यहां काटा, तो अब नेक्स्ट कौन है, ये है, इसको भी हम लोग काट देंगे। जब इसको काटेंगे, मान लीजिए कि हम लोग इसको भी काट देते हैं ना, ये वाला भाग जो है इसको भी हम लोग काट देते हैं, तो पीछे क्या बचा, पीछे कुछ इस प्रकार का डायग्राम हमारा बनना चाहिए, जो कि ऐसा का ऐसा होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी अपना देखिए एकदम मैच कर रहा है, आ गया ना। चलिए अब बताइए सोलह में से कितने मार्क्स बन रहे हैं आपके? मेरे तो भाई साहब पूरे में से पूरे हैं, एक मुझे बोनस मार्क भी मिला है। चलिए बात करते हैं पांचवें भाग के बारे में। सत्रह से लेकर बीस तक हमें क्या कहता है, इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है, जहां पर हम लोग बात करते हैं एनालॉजी मतलब कि रिलेशंस के बारे में, समानता मतलब कि संबंध के बारे में। देखिए यहां पर क्या हो रहा है, जो प्रोसेस इसके और इसके बीच में है वो सेम प्रोसेस इसके और इसके बीच में होना चाहिए, ठीक है। अब यहां पर क्या हो रहा है, सबसे पहले ऐसे एक ट्रायंगल बना था, नेक्स्ट स्टेप में इसके पास इस प्रकार से कुछ बना दिया गया है, ठीक है भाई। तो यहां पर भी सेम चीज होगी, क्या होगा, यहां, यहां, यहां और यहां इस प्रकार से बना दिया जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी के अंदर मेरा बिल्कुल मैच कर रहा है। चलिए हम लोग बात करते हैं अठारहवें प्रश्न के बारे में। अठारहवां प्रश्न हमें क्या कहता है हमारा, देखिए सबसे पहले कुछ इस प्रकार से डायग्राम बना हुआ था, लेकिन सेकंड स्टेप में क्या हुआ, उसका उल्टा हमें और बना दिया गया, जो कि कुछ इस प्रकार से बनता है। देखिए भाई, जो कि कुछ इस प्रकार से बनता है, ठीक है। सो अभी यहाँ पर ये इस प्रकार से है, तो इसका भी जो उल्टा होता है, क्या होगा, उल्टा ऐसे होगा भाई साहब, ऐसे इसका उल्टा हो जाएगा। तो उसको हम बनाएंगे तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी अपना एकदम मैच कर जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी इसने इसको घुमाया है, हम भी इसको घुमा देंगे, ठीक है भाई। चलिए हम लोग बात करते हैं उन्नीसवें प्रश्न के बारे में। यहां पर क्या हो रहा है देखिए, पहले फाइव स्टार था, यानी कि जो स्टार है वो स्टार के ऊपर पांच पांच इसके क्या है, ये यहां पर बने हुए हैं, ठीक है। अब इसको क्या कहते हैं वो आपकी भाषा में आप सोच लेना, ठीक है। चलिए ये पांच पांच यहां पर बने हुए हैं, ठीक है। अब इन पांचों में से एक को हटा दिया तो अब यहां पर चार हो गए। पहले एक दो तीन चार पांच, पहले पांच थे, अब एक दो तीन चार, अब चार हो गए। तो अब यहां पर क्या है, एक दो तीन चार पांच छह, यहां पर छह है। तो अब नेक्स्ट क्या आएगा, पांच वाला बनेगा ना, अब अब पांच वाला बनेगा, है ना भाई। तो इस प्रकार से हमारा पांच वाला स्टार बनना चाहिए, जो कि डी अपना एकदम मैच कर रहा है, क्योंकि यहां पर एक दो तीन चार है, यहां पर एक दो तीन चार पांच छह है, यहां पर एक दो तीन चार है, लेकिन मुझे पांच वाला चाहिए, दो तीन चार और पांच, पांच वाला यहां पर मेरा बन जाता है। चलिए भाई बेटा बात करते हैं बीसवें प्रश्न के बारे में। बीसवां प्रश्न हमें क्या कहता है, देखिए सबसे पहले यहां पर दो ब्लैक डॉट थे, बाकी सारे व्हाइट थे, लेकिन फिर क्या हुआ, इस इन दोनों ब्लैक को खिसका दिया गया, ठीक है। ये वाला ब्लैक जो है, ये ब्लैक यहां आ गया एंड इसका नेक्स्ट एक जो था उसको भी हमने ब्लैक कर दिया। तो यहां पर भी हम लोग ये ये चीज करते हैं, इस ब्लैक को उठाकर यहां ले आते हैं एंड इसके नेक्स्ट वाला एक जो है इसको भी हम लोग ब्लैक कर देते हैं। ओके चलिए अभी क्योंकि लाइक अगर हम देखें तो सिर्फ एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसके अंदर ब्लैक किया हुआ है, बाकी किसी ऑप्शन के अंदर कुछ भी ब्लैक नहीं है। वैसे मेरा उत्तर तो आप अगर पूछोगे तो मेरा उत्तर तो भाई साहब यूं होता कुछ इस प्रकार से, ठीक है। ये भी आ, ये तो ब्लैक नहीं होता, लेकिन ये दोनों ब्लैक होते, लेकिन अब ये वाला ऑप्शन कहीं पर है ही नहीं, तो लगभग इसके आसपास कौन है, ए है, तो ए अपना सही उत्तर हो जाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं आज के हमारे छठे भाग के बारे में, 26 से लेकर 30 तक जो क्वेश्चन है उनके बारे में बात करते हैं। क्या कहता है देखिए, इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों पढ़ देना भाई। ये है बेटा फिगर कंप्लीशन, रेखा गणितीय चित्र पूरक, जहां पर ट्रायंगल हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, रेक्टेंगल हो सकता है, सर्किल हो सकता है, ठीक है। अभी देखिए इसको हम लोग कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट कैसे करते हैं बेटा, इसको सीधा लाइए एंड ये, तो इस प्रकार से हमारा डायग्राम देखिए आपके सामने ही बन रहा है। कौन सा होगा भाई, ऑप्शन नंबर ए अपना बिल्कुल एग्जैक्टली देखिए मैच कर रहा है, बिल्कुल सेम है ना, है ना बेटा, सेम है। चलिए हम लोग बात करते हैं बाईसवें प्रश्न के बारे में। बाईसवें प्रश्न के अंदर क्या होता है, चलिए ये बाईसवां प्रश्न हो गया। तो कुछ इस प्रकार से मेरा बनना चाहिए ना, तो इस प्रकार से मेरा ए ही बन रहा है, बाकी एक भी देखिए मैच नहीं कर रहा है। ठीक है भाई, चलिए बात करते हैं तेईसवें प्रश्न के बारे में। सीधी लाइन खींच दो भाई साहब, ये लीजिए बन गया आपका। कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी अपना एकदम सही उत्तर हो गया। देखिए मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आएंगे जो ऐसा लगेगा कि भाई बहुत आसान है, और सच में आसान ही है, ठीक है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस के अंदर आपको थोड़ा सा दिमाग का एक्स्ट्रा यूज करना पड़ेगा। इसीलिए कहता हूं कि जिस किसी ने हमारा कोर्स अभी तक नहीं लिया है, अभी जाइए ऐप इंस्टॉल कीजिए और घर बैठे प्रिपरेशन या फिर प्रैक्टिस प्राप्त करने के लिए अभी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए। यूट्यूब चैनल को तो भाई साहब कम से कम सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चौबीसवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं। चौबीसवां प्रश्न हमें क्या कहता है, देखिए सीधी सीधी लाइन हमें खींच देनी है। चलिए गुरुजी ये हो गया। तो जब हमने सीधी सीधी लाइन खींची है, है ना, तो कौन सा होगा भाई? ऑप्शन नंबर बी होगा, क्योंकि यहां पर क्या है, 90 डिग्री का जो कोण बनता है ना, 90 डिग्री का कोण, वो 90 डिग्री का कोण यहां बन रहा है, है ना, लेकिन इसके अंदर 90 डिग्री का कोण इस साइड बन रहा है, तो ये गलत हो गया और बी अपना सही हो गया, क्योंकि कोण हमें यहीं पर बनाना है। बहुत सारी यहाँ पर कैलकुलेशन हमें देखनी पड़ती है। बात करते हैं हमारे सातवें भाग के बारे में, 31 से लेकर 35 तक के जो क्वेश्चन है, दर्पण प्रतिबिंब है, मतलब कि मिरर इमेजिंग वाले क्वेश्चन जो है वो अब आ चुके हैं। देखिए 25वां प्रश्न जो है, अच्छा यहाँ पर 25 से 28 था ना, ओके, यहाँ पर थोड़ी क्या मतलब लिखने में थोड़ी गलती हो चुकी होगी। अपना क्वेश्चन नंबर 25 से 28 में ये आता है अपना सातवां भाग, ठीक है, सात चौक अट्ठाईस, ठीक है। अब इसका उल्टा क्या होगा, मतलब कि मिरर के अंदर, कांच के अंदर ये कैसे दिखेगा, तो कांच के अंदर ये उल्टा दिखेगा भाई साहब, कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ये ये डी है, देखिए डी जो होता है ना, डी, ये डी जब उल्टा होता है ना तो ऐसे बन जाता है। तो ये डी भाई साहब को कुल मिलाकर कैसे ऐसे बन जाएगा। सी जो है, सी ऐसे हो जाएगा, तो सी भाई साहब ऐसे हो जाएगा। ये पी है जो, तो ये पी ऐसे उल्टा हो जाएगा एंड ए का भाई साहब कोई चेंज होता नहीं है, मैंने आपको बताया था। चलिए तो अब यहां पर डी देखिए सीधा है, गलत, ठीक है। यहां पर देखिए बीच में पी आ गया, भाई साहब मुझे तो यहां पर डी चाहिए था, आप भी गलत है। चलिए अब इसके अंदर देखिए पी जो है इसको सीधा कर दिया, लेकिन मुझे पी को जो है उल्टा करना है इस प्रकार से, तो ये भी गलत हो गया। तो सी अपना एकदम एग्जैक्टली मैच कर जाता है, जो कि मैंने जो बनाया डायग्राम उसके साथ मेल खाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं छब्बीसवें प्रश्न के बारे में। छब्बीसवें प्रश्न में क्या इसको उल्टा करेंगे, है ना। यहाँ पर मिरर है ना, कांच कहां पर रखा है, मिरर कहां पर रखा है, ये आप चेक करना। मिरर अगर यहां पर है तो उसको ऐसे उल्टा करेंगे, मिरर अगर यहां पर बनाया मान लीजिए तो उसको ऐसे उल्टा करेंगे, ठीक है भाई। तो जब इसको घुमाओगे आप लोग तो एक तो सीधी लाइन बन जाएगी, ठीक है, देन ऐसे बन जाएगा, ठीक है, और ये ऐसे हो जाएगा, एंड ये वाली घूम के ऐसे आ जाएगी। ठीक है भाई, तो ये इस प्रकार से कुछ उल्टा होगा। तो यहाँ पर देखिए इसका लास्ट वाला जो कॉर्नर है वो इस साइड में ऊपर जा रहा है, लेकिन यहाँ पर देखिए नहीं है तो गलत हो गया, यहाँ पर भी नहीं है गलत हो गया, यहाँ पर भी नहीं है गलत हो गया। तो सी अपना एकदम एग्जैक्टली मैच कर रहा है, जो कि मैंने जो आकृति बनाया उसके समरूप है, मेल खाता है। चलिए भाई सत्ताईसवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं। इसको अब देखिए, अब मिरर हमारा यहाँ पर नहीं है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जल्दबाजी में गलती कर लेते हैं, सीधा उसको यहाँ पर फोल्ड कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मिरर अब यहाँ पर लगा है ना, तो इसको ऐसे घुमाएंगे, घुमाने के बाद क्या होगा, ये कुछ इस प्रकार से बनेगा। देखिए इस प्रकार से बन गया, ये नीचे आ रहा है तो अब ये इस प्रकार से उल्टा जाएगा। ठीक है भाई, तो कुल मिलाकर कौन सा ऑप्शन होगा हमारा, ऑप्शन नंबर डी अपना एकदम सही से मैच कर जाता है। ये सारे क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, एक सेपरेट वीडियो भी मैंने इसका बनाया है। इस चैप्टर के मैंने हंड्रेड क्वेश्चंस आपको समझाए हैं, ठीक है, तो एक बार जरूर जाकर के देख लेना। बात करते हैं अट्ठाईसवें प्रश्न के बारे में, क्या कहता है हमारा अट्ठाईसवां प्रश्न। मिरर यहां पर लगाया तो उसको उल्टा करने के बाद क्या बनेगा, कैसा बनेगा। देखिए उल्टा करने के बाद ये ऐसा बन जाएगा, ठीक है, एंड बीच वाले जो लाइन है उसके अंदर कोई चेंज नहीं आएगा। ए जो है, ए भी उल्टा हो जाएगा भाई साहब, ए कुछ इस प्रकार से उल्टा हो जाएगा। तो अपना ऑप्शन कौन सा होगा भाई, ऑप्शन अपना होगा ए, बाकी सब के सब गलत हुए जा रहे हैं, तो ए अपना एकदम सही से मैच कर रहा है। चलिए हम लोग बात करते हैं आज के हमारे आठवें भाग के बारे में। आठवां भाग हिंदी में कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है, इंग्लिश में कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है, जहां पर हम लोग उनतीस से लेकर बत्तीस तक के क्वेश्चंस को लेने वाले हैं। क्या है भाई यहाँ पर फोल्डिंग एंड कटिंग, ये uh, मैंने इस चैप्टर के आपको हंड्रेड क्वेश्चंस एक वीडियो में समझाए हैं, आपको पता होगा। तो बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है भाई। यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या है, इसको इस साइड फोल्ड किया हमने, फिर इस साइड फोल्ड किया, फिर इसको इस प्रकार से काट दिया गया। वैसा अब एक तो यहां तक ये फोल्डिंग हो रखी है, एक फोल्डिंग यहां तक हो रखी है। तो जब इसको वापस खोलेंगे ना तो कुछ इस प्रकार से हमारा एक तो यहां बन जाएगा, एक कुछ आ, इस प्रकार से यहां बन जाएगा, ठीक है। और तो भाई साहब कोई चेंजेस यहां पर इतने ज्यादा होने हैं नहीं, इस कारण से आ, कौन सा अपना उत्तर हो गया भाई। अच्छा और तो कुछ है क्या, नहीं लग रहा है मुझे। हाँ ये हालांकि कॉपी ये भी हो सकता है, ये वाला जो भाग है ना, ये वाला भाग ये तो हो सकता है कि यहां पर थोड़ा सा ये भी कॉपी हो जाए, है ना। तो इस कारण से अपना उत्तर कौन सा होगा भाई साहब, ए अपना लगभग मैच कर रहा है, एकदम एग्जैक्टली मैच कर रहा है, क्योंकि यहां पर तो देखिए इसने ऊपर वाले ये सब काट दिए, लेकिन काटना कहाँ है भाई, यहां से हम लोग क्यों काटेंगे, कहां फोल्ड हो रखा है यहाँ पर, तो ये तो वैसा सीधा गलत हो गया। एंड इसने तो कोई चेंज नहीं किया भाई, कुछ तो चेंज होगा ना, कम से कम ये तो बनेंगे ही बनेंगे, तो ये भी गलत हो गया। एंड इसकी अगर बात करें तो इसने तो ऊपर वाले जो ये थे इनको हटा दिया, तो वैसा गलत तो इतना ज्यादा अपने को दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। ऑप्शन ए तो हमारा सीधा ही आ रहा है। चलिए हम लोग बात करते हैं तीसवें प्रश्न के बारे में। तीसरा प्रश्न हमें हमारा क्या कहता है, सबसे पहले पेज को इस साइड फोल्ड किया, फिर हमने इसको नीचे की साइड फोल्ड किया, वापस ऊपर खोलेंगे तो क्या होगा बेटा, ऐसे करके एक तो ये हो गया, इस साइड खोलेंगे तो क्या होगा, है ना, ये इस प्रकार से हमारा डायग्राम बनना चाहिए। तो कौन सा होगा भाई, ऑप्शन नंबर सी हमारा मैच कर रहा है, क्योंकि दो गोले ऊपर हैं ये रहे, दो गोले नीचे हैं ये रहे, एंड स्क्वायर जो है वो यहां पर दिया हुआ है। चलिए हम लोग बात करते हैं इकतीसवें प्रश्न के बारे में, थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन के बारे में। सबसे पहले पेज को इस साइड फोल्ड किया गया है, फिर इस पेज को नीचे फोल्ड किया गया है। नीचे फोल्ड करने के बाद भी इसको फिर से इस साइड कॉर्नर के अंदर है ना और फोल्ड किया गया है, फिर इसको ऐसे काटा गया है। वापस इसको खोलोगे तो क्या होगा, खोलने के बाद ये यहां पर बन जाएगा। इस साइड खोलोगे इसको, सॉरी सबसे पहले ऊपर खोल लेते हैं, चलिए ऊपर खोल लेते हैं, कोई बात नहीं है ना। तो दो तो ये बन गए और तीसरा ये बन जाएगा। इसको जब वापस खोलोगे तो भाई साहब कितने हो रहे हैं कुल मिलाकर देख लीजिए, दो दो चार दो छह, छह यहां हो गए है ना, एंड छह के छह ऊपर की साइड जाएंगे वापस, छह के छह ऊपर की साइड भी आ, जाएंगे, ठीक है। तो छह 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 के हिसाब से अपना काम होगा। यहां पर देखिए काम किस हिसाब से हो रहा है, आ, मैं आपको दिखाता हूं। ये देखिए एक दो तीन चार पांच छह, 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 तो ये अपना एकदम मैच कर रहा है। ये आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि देखिए एक्चुअली जब कोई भी पेज एकदम बराबर फोल्ड होता है ना, तो जितने सर्कल यहां पर बने उतने के उतने सर्कल जब वो पेज वापस खोलेगा तो बनेंगे, ठीक है। अगर तीन यहां पर बने हैं तो तीन जब इसको वापस खोलोगे तो वहां पर बन जाएंगे, ठीक है। चलिए अब यहां पर बन गए। अब जब इसको वापस ऊपर खोलोगे तो छह यहां पर है तो छह वापस ऊपर बन जाएंगे। अब ऐसा छह और छह बारह इस साइड है, जब इसको वापस खोलोगे तो बारह वापस इस साइड बनेंगे, छह यहां और छह यहां, ठीक है। तो इस कारण से अपना ए जो है एकदम सही उत्तर हो जाता है। बात करते हैं बत्तीसवें प्रश्न के बारे में। बत्तीसवें प्रश्न क्या कहता है, सबसे पहले इस साइड फोल्ड किया, फिर इस प्रकार से इसको काट दिया गया। वापस खोलोगे तो क्या होगा, ऐसे कट जाएगा एंड यहां से भी कट जाएगा, ठीक है भाई। तो कुल मिलाकर ऑप्शन नंबर कौन सा है हमारा, बी अपना एकदम एग्जैक्टली मैच कर जाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं आज के हमारे नौवें भाग के बारे में, नाइन्थ भाग के बारे में, part number nine question number thirty third से लेकर थर्टी सिक्स, जहां पर हमें क्या निकालना है भाई साहब, आकृति निर्माण करनी है, यानी कि फिगर फॉर्मेशन। कुछ आपको पेज के कट पीस दिए जाएंगे, उनको मिलाकर आपको बनाना है। देखिए सबसे पहला भाग, दूसरा और तीसरा भाग। देखिए देखिए सबसे पहला भाग, दूसरा भाग, तीसरा भाग। देखिए यहां पर आपको मिल रहा है सबसे पहला भाग, दूसरा भाग और तीसरा भाग। अब कुछ बच्चे ये भी बताएंगे ये भी सही है, लेकिन यहां पर देखिए ये थोड़ा सा है ना इस प्रकार से घूम रहा है, लेकिन मुझे यहां पर घुमाना नहीं है ना, ये लाइन तो सीधी है मेरी, लेकिन ये थोड़ी सी घूम रही है इस प्रकार से, इस कारण से ये गलत हो गया। वैसे तो दोनों लगभग सेम ही है, बट थोड़ी सी इस गलती के कारण हमारा ये ऑप्शन सही नहीं हो सकता। बात करते हैं चौंतीसवें प्रश्न के बारे में। सबसे पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। देखिए ये रहा पहला, ठीक है, ये रहा दूसरा, ये रहा तीसरा और ये रहा चौथा, बिल्कुल मैच कर रहा है, इस कारण से बी अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। आइए हम लोग बात करते हैं पैंतीसवें प्रश्न के बारे में। जब आप इन सबको मिला लेते हैं ना भाई, इन सबको जब आप मिला लोगे तो क्या बनेगा, देखिए जैसे कि मैंने इसको यहाँ मिला लिया, इसको यहाँ पर मिला लिया, इसको यहाँ मिला लिया, देखिए आपको कुछ इस प्रकार का एक डायग्राम देखने को मिल रहा है। ये डायग्राम हमारा बनना चाहिए, तो कहां पर बन रहा है भाई साहब, यहाँ पर तो बन नहीं रहा है, गलत हो गया, यहाँ पर भी नहीं बन रहा है, यहाँ पर भी नहीं बन रहा, लेकिन यहाँ पर आप देखिए ये सेम डायग्राम जो मैंने आपको कहा है ये बन रहा है, देखिए ना, इस कारण से बी अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। आइए हम लोग बात कर देते हैं छत्तीसवें सॉरी छत्तीसवें प्रश्न के बारे में, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन के बारे में, जो क्या कहता है, पहला भाग, दूसरा भाग और तीसरा भाग। ठीक है भाई, देखिए ये रहा पहला भाग, ये दूसरा भाग और ये रहा पूरा का पूरा तीसरा भाग, ये वाला। ठीक है, और कहीं पर भी मैच नहीं कर रहा है, इस कारण से ए अपना एकदम सही उत्तर हो गया। आइए हम लोग बात कर लेते हैं दसवें भाग के बारे में। दसवां भाग हमें क्या कहता है, जहां पर हमें एम्बेडेड फिगर मतलब कि सन्निहित आकृति हमें पूछी जाएगी। ये वाला डायग्राम, ये वाला फिगर कहां पर छिपा हुआ है, ये अपने से पूछा गया है। चलिए हम लोग इसको ढूंढते हैं भाई, कहां पर छुपन छुपाई कर रहा है ये हमारे सामने। देखिए आपको अगर मिल रहा है तो मुझे आप बता दो, है ना भाई। देखिए यहां पर आप देखिए, ये तो देखिए एकदम एग्जैक्टली मैच कर रहा है ना, यहाँ पर देखिए छिपा हुआ है यहाँ पर थोड़ा सा, तो इस कारण से डी अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। आइए हम लोग बात कर लेते हैं आज के हमारे थर्टी एट नंबर क्वेश्चन के बारे में। ये वाला डायग्राम कहां पर छिपा हुआ है भाई साहब, देख लीजिए यहां पर छिपा हुआ है, है ना, यहां पर। देन ये लाइन पूरी आ गई, ये वाली भी आ गई, ये आ गई और ये आ गई। ठीक है, तो यहां पर ये एग्जैक्टली छिपा हुआ था, इसलिए ए अपना सही उत्तर हो जाता है। आइए हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, उनतालीसवें प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं। ये वाला डायग्राम कहां पर छिपा हुआ है, तो देखिए ये वाला डायग्राम जो है यहां पर हमारे छिपा हुआ है, देख लीजिए यहां पर एग्जैक्टली ये वाला डायग्राम जो है मैच कर रहा है। देखिए एग्जैक्टली ये जो डायग्राम यहाँ पर बन रहा है एकदम मैच कर जाता है। आइए हमारा मानसिक योग्यता मतलब कि मेंटल एबिलिटी के चालीसवें क्वेश्चन के ऊपर हम पहुंच चुके हैं। इसके बाद आप मुझे बताना चालीस में से आपका कितना स्कोर बन रहा है, फिर हम मैथ्स के बारे में पढ़ते हैं, गणित पढ़ते हैं भाई साहब। ठीक है, चलिए तो ये वाला डायग्राम कहां पर मिलेगा हमें, ये वाला डायग्राम हमें गुरुजी यहां पर मिल जाएगा। बी अपना एकदम सही उत्तर है। मेरे तो भाई साहब 40 में से 40 क्वेश्चन आ चुके हैं मानसिक योग्यता मतलब कि मेंटल एबिलिटी के अंदर 40 में से 40 क्वेश्चन सही हो चुके हैं, 50 में से 50 मार्क्स मुझे मिल रहे हैं। हर क्वेश्चन 1.25 नंबर का मिल चुका है मुझे। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं गणित के बारे में, मैथमेटिक्स के बारे में अब हम लोग बात करते हैं, जो कि Jawahar Navodaya Vidyalaya guess paper model paper की गणित है, उसके बारे में बात करते हैं। 20 क्वेश्चन यहां पर आपको पूछे जाएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन, एक संख्या बी एक अन्य संख्या सी से 20% कम है तथा सी 250 से 15 प्रतिशत अधिक है तो बी बराबर कितना होगा? ये अपने से क्वेश्चन जो है पूछा गया है, इसको सॉल्व करते हैं। देखिए ये ऐसा कैसा क्वेश्चन 2020 के नवोदय एग्जाम में पूछा गया था, ये आप जाकर के चेक कर सकते हैं। वहीं से उसी प्रकार का एक क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर के आया हूं कि यदि कोई संख्या बी आ, एक संख्या बी किसी अन्य संख्या सी से 20 परसेंट लेस है, यानी बी बराबर कितना है, सी से 20 परसेंट लेस है, तो सी खुद में कितना है, सी अपने आप में 100 परसेंट है, सी अपने आप में 100 परसेंट है, लेकिन बी जो है वो सी से कितना कम है, 20 परसेंट कम है, तो बी बराबर कितना हो गया, 80 परसेंट ऑफ 80 परसेंट ऑफ सी, यानी जो बी है ये सी का 80 परसेंट है, 20 परसेंट लेस हो गया ना, तो ये हो गया 80 परसेंट। अब नेक्स्ट ये क्या कह रहा है, सी जो है, सी जो है 250 से 15 परसेंट ज्यादा है, तो वैसे आप 250 जो है ना, 250 ये अपने आप में 100 परसेंट है, ये अपने आप में 100 परसेंट है, लेकिन सी जो है, सी ये 250 से 15 परसेंट ज्यादा है, मतलब कि 115 परसेंट है। सी जो है ये 250 का 115 परसेंट है। तो ये आप पूछ रहा है कि बी बराबर कितना है, बी का वैल्यू कितना है, वो अपने को बताना है। चलिए तो इस प्रकार के क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं, आपको यहाँ पर थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा कि हमें सबसे पहले सी का वैल्यू निकालना पड़ेगा कि भाई सी का वैल्यू कितना है, ठीक है। सो 115 परसेंट है, अब परसेंट का मतलब क्या है, 100 से भाग दे दो इंटू में 250, तो भाई साहब सी बराबर कितना हो गया, 115 बट्टा सौ इंटू में 250, ठीक है भाई। चलिए जीरो से जीरो कैंसिल, पांच एकम पांच, पांच पच्चीस, पांच दूने दस, ये आ गया। चलिए तो आ, सही काट रहा हूं ना मैं, जीरो से जीरो काट दिया, पांच पच्चीस आ गया, पांच दूने दस आ गया, ठीक है। अभी अपना सी बराबर कितना आ गया, 115 इंटू में पांच बट्टा में दो, ये अपना सी का वैल्यू आ गया। पूरा का पूरा कैलकुलेशन निकालने की जरूरत नहीं है, बहुत सारे बच्चे जल्दबाजी में कैलकुलेशन निकालते हैं और वहां पर अपना समय बर्बाद करते हैं। समय बर्बाद नहीं करना है, क्या पता कि इसके बाद जो कैलकुलेशन है उसके अंदर हम इसको काट दें, ठीक है। चलिए मैं अभी क्या करता हूं, मुझे वैल्यू निकालना है बी का, तो बी बराबर कितना है भाई साहब, बी बराबर है 80 परसेंट ऑफ सी। अगर सी बराबर इतना है तो इसका 80 परसेंट निकाल दो, इसका 80 परसेंट निकाल दो। चलिए भाई साहब, अब 115 गुणा में 5 बट्टा में 2 इंटू में 80 बट्टा में 100, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल, पांच एकम पांच, पांच दूने दस, दो एकम दो, दो चौक आठ, दो एकम दो, दो दूने चार, ठीक है, अभी इतना हमारे सामने बच चुका है, सिर्फ पंद्रह, सॉरी एक सौ पंद्रह और दो बच चुका है। सो एक सौ पंद्रह इंटू दो कितना होता है, दो सौ तीस। सो दो सौ तीस हमारा एकदम सही उत्तर होगा, ए हमारा एकदम करेक्ट आंसर हो जाता है। बेटा ये आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से कैलकुलेशन निकाली जाती है। बहुत सारे बच्चे यहाँ पर सबसे पहले इसका उत्तर निकालते हैं, फिर वहां पर जाकर के सी का वैल्यू निकालते हैं। तो ये आपको समझने वाली चीज है कि किसी भी क्वेश्चन को जल्दबाजी में उसकी कैलकुलेशन मत निकालो जब तक उसका फाइनल उत्तर ये ना हो जाए। मान लीजिए कि वो आपसे पूछ रहा है कि सी का वैल्यू क्या है, तो, तो भाई साहब आपको इसका कैलकुलेशन निकालना पड़ेगा। लेकिन इसके बाद और स्टेप है, तो then सबसे पहले वो सॉल्व करो। क्या पता, देखिए अभी मैंने क्या किया, दो से काट दिया, ये काट दिया, कट कटाकर मेरा काम हो गया, बहुत ही ईजी हो गया। ठीक है भाई, चलिए अभी हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन के बारे में, दूसरे प्रश्न के बारे में। दूसरा प्रश्न हमें क्या कहता है, पचपन सत्तर अस्सी के महत्तम समापवर्तक एचसीएफ और लघुत्तम समापवर्त्य मतलब कि एलसीएम का योगफल कितना होगा। ठीक है भाई, अब यहां पर हमें क्या करना है, sum of HCF and LCM of 55, 70 and 80 निकालना है। चलिए सबसे पहले हम पचपन, सत्तर और अस्सी का एलसीएम निकालते हैं। दो से भाग दिया तो पचपन आ गया, यहां पर दो से भाग दिया पैंतीस आ गया, यहां पर दो से भाग दिया चालीस आ गया। फिर से हमने दो से भाग दिया पचपन आ गया, पैंतीस आ गया, बीस आ गया। फिर से दो से भाग दिया पचपन आ गया, पैंतीस आ गया, दस आ गया। फिर से दो से भाग दिया पचपन आ गया, पैंतीस आ गया, पांच आ गया। चलिए और आगे बढ़ते हैं, पांच से भाग दिया ग्यारह आ गया, सात पंचो पैंतीस आ गया, एक आ गया। चलिए सात से भाग दिया ग्यारह आ गया, एक आ गया, एक आ गया। फिर हम लोग क्या करते हैं, फाइनली ग्यारह का भाग देते हैं। ठीक है, ग्यारह का भाग दिया तो एक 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 हमें मिल चुका है। ठीक है, तो ये अपना जो है ग्यारह इंटू सात इंटू पांच इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो है ना, चार बार दो आ गया। ये अपना हो गया एलसीएम मतलब कि लसप, लघुत्तम समापवर्तक। अब दूसरा हमें निकालना है इसका एचसीएफ मतलब कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, एंड इन दोनों का योगफल हमें निकालना है कि कुल मिलाकर कितना होगा। देखिए इनका जो एचसीएफ होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, वो है फाइव, क्योंकि पांच का भाग सबके अंदर जाता है और पांच से बड़ी कोई संख्या नहीं है जिसका भाग इन सबके अंदर जाए। आप चाहो तो भले फैक्टर्स निकाल के चेक कर लेना। ठीक है भाई, तो इनका जो एचसीएफ आ गया, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कह दो या फिर मसब कह दो, वो अपने पास पांच आ गया। एंड जो एलसीएम है, लसब बोलते हैं हम लोग इसको, लघुत्तम समापवर्तक, वो क्या है सेवेंटी सेवन ये हो गया। ठीक है, पांच दूने दस, दस दूने बीस, बीस दूने चालीस, चालीस दूने अस्सी।
ठीक है, अब हम 77 और 80 को गुणा करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जीरो मैंने साइड में रख लिया है, ठीक है। आठ सात ही छप्पन, आठ सात ही छप्पन और पांच इकसठ, ठीक है। सो ये हो गया अपना इकसठ सौ साठ, छह हजार एक सौ साठ हो गया इनका एलसीएम, मतलब कि लसब। अब मसब मेरे पास पांच था, मुझसे पूछ क्या रहा है योगफल, तो दोनों को जोड़ दो, इकसठ साठ के अंदर पांच को जोड़ा तो इकसठ पैंसठ मेरा उत्तर हो जाता है, जो कि अपना ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल मैच कर रहा है। चलिए हम लोग बात करते हैं बेटा आज के हमारे तीसरे प्रश्न के बारे में, मतलब कि ये मैथ्स का तीसरा प्रश्न है, गणित का तीसरा प्रश्न है। वैसे अगर देखा जाए तो ये फोर्टी थर्ड नंबर क्वेश्चन है, ठीक है भाई, वैसे अगर देखा जाए तो। चलिए, the value of zero point four divided by this this this, इस प्रकार का क्वेश्चन आपको 2020 में देखने को मिलेगा। देखिए सबसे पहले क्या होता है, ब्रैकेट सॉल्व होता है, कोष्टक को सॉल्व किया जाता है। तो 0.4 बट्टा में सबसे पहले कोष्टक को सॉल्व करते हैं तो 0.2 और 0.2 को जब गुणा करते हैं तो 0.04 हमें देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अब 0.4 के अंदर हमें भाग देना है 0.04 का, तो हम लोग क्या करते हैं, इस पॉइंट को खिसकाते हैं यहां पर, तो ये भी पॉइंट खिसक के यहां आ जाएगा। सो 4.0 बट्टा में आ जाएगा 0.4, ठीक है। फिर इस पॉइंट को उठाकर यहां लाते हैं तो ये वाला पॉइंट भी उठकर यहां आ जाएगा, तो कुल मिलाकर क्या आ गया, 40 बट्टा में 4 आ गया। भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, 10 मेरे पास उत्तर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी के अंदर मैच कर रहा है। बेटा समझ में आया क्या? चलिए हम लोग बात करते हैं आज के हमारे चौथे प्रश्न के बारे में। मैथ्स का चौथा प्रश्न है ये हमारा, ठीक है। सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या का अंतर क्या है, ठीक है। सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है भाई? सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। ये हो गई हमारी सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या। अब पूछ रहा है छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या। चलिए भाई साहब, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, ये हो गई हमारे पास भाई साहब छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या। अब मुझे पूछ रहा है इनके बीच का अंतर कितना है, डिफरेंस कितना है। डिफरेंस का मतलब मुझे माइनस करना पड़ेगा। अब माइनस करता हूं तो नौ में से नौ गया जीरो, नौ में से नौ गया जीरो, नौ में से नौ गया जीरो, यहां पर भी जीरो, यहां पर भी जीरो, यहां पर भी जीरो, यहां पर नौ में से जीरो गया तो नौ बच गया। तो भाई साहब देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह, नौ के पीछे छह जीरो होने चाहिए। चलिए ओके, तो यहां पर seven digit greatest number and okay, तो यहां पर अपना जो ऑप्शन है वो नहीं दिया गया है हमारे को सही से, ठीक है भाई। ऑप्शन में गड़बड़ी है मुन्ना, ऑप्शन में गड़बड़ी है। नौ में से नौ गया जीरो, नौ में से नौ गया जीरो, जीरो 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 कट गया। सो गलत है, ठीक है भाई। तो यहाँ पर एक नाइन लगेगा, इकाई एक दो तीन चार पांच, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हम एकदम सही मानते हैं, लेकिन यहाँ पर नौ लिखना पड़ेगा, ठीक है भाई। Nine zero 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 इस प्रकार से लिखा जाएगा एंड वो अपना सही उत्तर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं आज के हमारे पांचवें प्रश्न के बारे में। क्या कहता है पांचवा प्रश्न? पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या के मध्य में कितना अंतर है। देखिए ये क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं, आप भले है ना 2019, 20, 21 चेक कर लो, ये है ना छोटी से छोटी संख्या, बड़ी से बड़ी संख्या, उसका अंतर निकालो, उसका योगफल निकालो, क्या है फलाना ढिकड़ा। तो ये सारे क्वेश्चंस जो है ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट की जो है कैटेगरी में आते हैं, very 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 important questions की कैटेगरी में आते हैं। चलिए पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या। भाई साहब जब हम पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या की बात करते हैं तो एक दो तीन चार पांच आ जाएगा, ठीक है। तीन अंकों की सबसे छोटी से छोटी संख्या, भाई साहब तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या कौन सी है भाई? एक जीरो जीरो, ये हो गई तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या। माइनस करते हैं तो नौ यहाँ आ गया, नौ यहाँ आ गया, आठ यहाँ आ गया और नौ नौ यहाँ आ गया। So nine nine eight nine nine, ठीक है, nine nine eight nine nine A हमारा सही उत्तर हो जाता है। बेटा समझ में आ गया, नाइन नाइन एट नाइन नाइन। चलिए हम लोग बात करते हैं छठे प्रश्न के बारे में, सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में। मोहित ने एक मेज अठारह सौ रुपए में खरीदी और इसकी मरम्मत पर चार सौ रुपए व्यय किए, फिर इसको अठारह सौ रुपए में बेच दी। उसका प्रतिशत लाभ अथवा हानि क्या है? उसको कितना प्रतिशत का लाभ मतलब कि प्रॉफिट हुआ है या कितना प्रतिशत की हानि हुई है वो अपने को बताना है। चलिए भाई गुरुजी इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। मोहित ने एक मेज अठारह सौ रुपए में खरीदी और इसकी मरम्मत के ऊपर चार सौ रुपए खर्च किए, ठीक है। अठारह सौ रुपए में खरीदा और मरम्मत के ऊपर चार सौ रुपया खर्च किया, कुल मिलाकर उसको वो मेज पड़ गई बाईस सौ रुपए में, उसको वो मेज पड़ गई बाईस सौ रुपए में। अब उसने ये देखिए ये उसका कॉस्ट प्राइस है मतलब कि लागत मूल्य। अब उसने बेचा कितने में भाई साहब, अठारह सौ रुपए में सिर्फ उसको बेच दिया है, तो उसको कुल मिलाकर भाई सामने आ रहा है कि हानि हुई है, लॉस हुआ है। लेकिन लॉस कितना हुआ है वो देखिए। देखिए लॉस निकालने के लिए क्या है, हानि का सूत्र क्या कहता है, विक्रय मूल्य में से लागत मूल्य को घटाओ। भाई साहब विक्रय मूल्य है मेरे पास, सॉरी हानि का सूत्र कहता है लागत मूल्य में से विक्रय मूल्य को घटाइए। लागत मूल्य है मेरे पास बाईस सौ रुपए, अब बाईस सौ रुपए में उसने जो है खरीदा, अठारह सौ रुपए में बेचा, उसको चार सौ रुपए की हानि हो गई, चार सौ रुपए का लॉस हो गया। अब चार सौ रुपए का लॉस हुआ है, अब लॉस का प्रतिशत निकालने का फॉर्मूला क्या कहता है, लॉस का प्रतिशत निकालने का फॉर्मूला कहता है हानि बटा में क्रय मूल्य गुणा में सौ।
अगर ये करोगे तो आपको हानि का प्रतिशत मतलब कि लॉस परसेंट मिल जाएगा, ठीक है। अब लॉस मुझे हुआ है भाई साहब चार सौ रुपए का, चार सौ रुपए का लॉस है एंड उसने खरीदी थी भाई साहब इसको बाईस सौ रुपए में, ठीक है, क्योंकि अठारह सौ में खरीदा, चार सौ रुपए ऊपर खर्च किए, मल्टीप्लाई कर दीजिए सौ के साथ, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है, दो दूने चार, ग्यारह यहाँ आ गया, ठीक है। अभी दो सौ के अंदर ग्यारह का भाग दे दीजिए, ठीक है, दो सौ के अंदर ग्यारह का जब हम लोग भाग देंगे, चलिए दो सौ के अंदर ग्यारह का भाग देते हैं, ग्यारह एकम ग्यारह, नौ, ग्यारह आठ अट्ठासी, तो दो बच गया एंड पॉइंट आ गया, ग्यारह एकम ग्यारह, नौ बच गया, अट्ठासी, अठारह पॉइंट अठारह, अठारह पॉइंट अठारह का लॉस मतलब कि हानि हुई है। ऑप्शन नंबर सी हमारा एग्जैक्टली मैच कर जाता है। चलिए हम लोग और आगे बात करते हैं, नेक्स्ट हमारे आ, सातवें प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं। सातवां प्रश्न हमें क्या कहता है, एक सौ सत्तर पॉइंट छह पांच गुणा जीरो पॉइंट जीरो चार किसके बराबर है। चलिए ये क्वेश्चन भी दो हज़ार बीस के entrance exams में आप जाकर के चेक कर लीजिएगा, पूछा जा चुका है, इसी प्रकार का एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। चलिए हम लोग इसकी कैलकुलेशन निकालते हैं, एक सौ सत्तर पॉइंट पैंसठ, ठीक है। अभी ये जो पॉइंट है इसको भूल जाओ, एंड जीरो पॉइंट जीरो चार है तो ये इसके आगे जो पॉइंट है, मान लीजिए ये जो पॉइंट है इसके आगे, इनको भूल जाओ, है ना, इसका हमें गुणा अभी नहीं करना है। पांच चौक कितना होता है बीस, बीस का जीरो हासिल लगी दो, छह चौक चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस, छब्बीस का छह हासिल लगी दो, दो का दो आ गया, सात चौक अट्ठाईस का आठ आ गया, चार एकम चार दो छह आ गया, ठीक है। अब आप देखिए, अब आप देखिए क्योंकि हमने इसका गुणा नहीं किया है, इसका गुणा नहीं किया है तो ठीक है, फिर भी इसको ले लेते हैं, एक दो तीन चार, ठीक है, चार के बाद पॉइंट था तो ये आ जाएगा लगभग अपना, ठीक है। So six point eight two six, ये देखिए six point eight two six ये अपना उत्तर आना चाहिए, ओके, जो कि ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए हमारा एकदम सही उत्तर है। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं आज के हमारे आठवें प्रश्न के बारे में। आठवां प्रश्न हमें क्या कहता है हमारा, देखिए एक झुंड के एक चौथाई कुत्ते बाजार में हैं और उस झुंड के एक तिहाई अपने जंगल में है। मतलब कि कुछ कुत्ते जो हैं वो बाजार हैं, बाजार में कहीं पर भी घूम रहे होंगे, पता नहीं कहाँ है, कुछ जो है वो जंगल में बैठे हैं, ठीक है, एंड शेष साठ कुत्ते जो है वो भोजन के लिए भटक रहे हैं, भोजन के लिए इधर उधर भटक रहे हैं। जंगल में कुत्तों की संख्या कितनी है, कितने कुत्ते जंगल में बैठे हैं, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन जो है आपको आपको पता होगा दो हज़ार बीस के नवोदय एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया था, कि पक्षियों के एक झुंड में से इतने जो है यहाँ बैठे हैं, इतने घोंसले में बैठे हैं, कितने बच्चे, क्या इस प्रकार से क्वेश्चन था, उसी प्रकार का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक झुंड के एक चौथाई कुत्ते बाजार में है, एक चौथाई का मतलब क्या है, वन फोर्थ, एक बट्टा चार। ये कहां पर है भाई साहब, ये बाजार में बैठे हैं, ये बाजार में बैठे हैं। और उसी झुंड का एक तिहाई, एक बट्टा तीन भाग जो है वो आ, जंगल में बैठे हैं भाई साहब, फॉरेस्ट में, ठीक है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, शेष जो साठ कुत्ते बचे हैं वो भोजन के लिए भटक रहे हैं। अब ऐसा भोजन के लिए भटक रहे हैं साठ कुत्ते, ठीक है। अब ये पूछ रहा है कि जंगल के अंदर कितने कुत्ते हैं, उसकी संख्या हमें बताइए। चलिए भाई साहब निकाल लेते हैं। कभी भी आपको फ्रैक्शन दिया जाए ना, भिन्न संख्या दिया जाए, तो जो पीछे बचा हुआ है ना वो भिन्न संख्या निकालने के लिए उसको एक में से माइनस किया जाता है। देखिए मैं आपको समझाऊं, एक बट्टा चार जो है वो है बाजार में, एक बट्टा तीन जो है वो है जंगल में। अब पीछे कितने बचे, तो पीछे निकालने के लिए इसको एक में से माइनस कर दो। ये एक मेथड है, ट्रिक है, जिस किसी ने फ्रैक्शंस चैप्टर जो है भिन्न संख्या, जो कि हमारे कंप्लीट कोर्स के अंदर बहुत ही अच्छे से समझाया हुआ है, नोट्स में भी आपको समझाया हुआ है, ठीक है। सो उसके अंदर ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंटली हमने समझाया हुआ है। तो उस हिसाब से मैं क्या कह रहा हूं, एक में से इसको माइनस कीजिए, तो जो पीछे बचेगा वो है बेटा कितने हैं कुत्ते, साठ कुत्ते, जो कि भोजन के लिए घूम रहे हैं, ठीक है। तो ये अपने को पता चल जाएगा ना, अब यहां पर हमारे को पता चल जाएगा कि पीछे कितने कुत्ते बचे हुए हैं, ठीक है। चलिए हम लोग निकालते हैं इसको, आप समझिए इसको। इन दोनों का हम लोग एलसीएम निकालते हैं, तो एलसीएम क्या आएगा, चार तिया बारह, ठीक है। तो बारह है ना, बारह आ गया, तीन यहां आ गया एंड तीन का भाग दिया चार यहां आ गया, ठीक है। तो एक में से सात बट्टा बारह आ गया, एक में से सात बट्टा बारह आ गया, तो पीछे बच गए पांच बट्टा बारह कुत्ते, पांच बट्टा बारह कुत्ते हैं जो कि साठ के बराबर है। साठ कुत्ते यहां पर ये बोल रहा है ना कि साठ कुत्ते बचे हुए हैं, लेकिन पांच बट्टा बारह कुत्ते जो है बचे हुए हैं। जब आप साठ के अंदर पांच बट्टा बारह का भाग दे दोगे ना, तो आपको मिल जाएगा कुल मिलाकर कितने कुत्ते हैं, कुल मिलाकर कितने कुत्ते हैं। चलिए भाई साठ, तो जब आप इसको भाग दोगे तो बारह इसके साथ मल्टीप्लाई करता है, तो इंटू में बारह आ गया, नीचे पांच आ गया। ये मेरे को मिल गया कुल मिलाकर कितने कुत्ते हैं। लेकिन मुझे पूछ क्या रहा है, मुझे ये पूछ रहा है कि भाई साहब जंगल के अंदर कितने कुत्ते हैं। जंगल के अंदर है एक बट्टा तीन कुत्ते, कितने हैं, एक बट्टा तीन कुत्ते, तो इसका भी आप एक बट्टा तीन निकाल लो, ठीक है भाई। तो आ, तीन चौक बारह, बार पंजे साठ एंड बार चौक अड़तालीस। ठीक है भाई, सो फोर्टी एट कुत्ते जो है वो जंगल में हैं, अड़तालीस कुत्ते जो है वो जंगल में है। बी हमारा एकदम सही उत्तर हो जाता है। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन के बारे में, नौवें प्रश्न के बारे में। कितने वर्षों में सोलह सौ रुपए की राशि छह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से बाईस सौ रुपए हो जाएगी? कितने वर्षों में बाईस सौ रुपए हो जाएगी? देखिए सोलह सौ रुपए हमारा क्या है, मूलधन है, मतलब कि प्रिंसिपल है, मूलधन है कितना, सोलह सौ रुपए। ठीक है, अब सोलह सौ रुपए है। अब ये पूछ रहा है कितने वर्षों में, मतलब कि समय हमें मालूम ही नहीं है, समय कितना लगेगा वो हमें मालूम ही नहीं है, तो मैंने यहां पर एक्स मान लिया। ठीक है, अब रेट ऑफ इंटरेस्ट, दर जो है, दर रेट ऑफ इंटरेस्ट वो हमें दी गई है छह प्रतिशत वार्षिक। और क्या चीज दी है, ये दिया है कुल मिलाकर पैसा कि भाई कितने वर्षों के बाद में सोलह सौ रुपए इसमें चेंज हो जाएंगे, तो भाई ब्याज कितना बना। चलिए साधारण ब्याज जो है एस आई सिंपल इंटरेस्ट वो कितना हो गया, बाईस सौ रुपए में से मूलधन को घटा दो, तो भाई साहब कुल मिलाकर चार सौ और दो सौ छह सौ, छह सौ रुपए हमारा ब्याज होना चाहिए। ठीक है भाई, छह सौ रुपए का ब्याज हो जाएगा। ठीक है भाई साहब, ये हो गया। अब आपको फॉर्मूला पता है, सूत्र आपको पता है। सूत्र क्या कहता है कि आ, समय जो है, समय निकालने का सूत्र क्या कहता है हमारे को, समय निकालने का सूत्र हमें कहता है कि साधारण ब्याज जो है, सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज, इसको 100 के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, बट्टा में भाग दीजिए मूलधन का, ठीक है, भाग दीजिए आप मूलधन का, मतलब कि प्रिंसिपल का और दर का, रेट ऑफ इंटरेस्ट का, तो आपको समय मिल जाएगा। चलिए साधारण ब्याज है मेरे पास छह सौ रुपए, गुणा में मैंने कर दिया सौ, बट्टा में मैंने किया मूलधन है मेरे पास सोलह सौ रुपए, ठीक है, एंड दर है मेरे पास छह परसेंट की। अब छह से छह कैंसिल हो गया तो सौ मुझे यहां पर मिल गया, ठीक है, ये पूरा का पूरा हमने काट दिया, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो ये कट गए, ठीक है। अब पीछे क्या बचा, पचास बट्टा में आठ, मतलब कि पच्चीस बट्टा में चार। अब पच्चीस बट्टा में चार परसेंट जो है, सॉरी वर्ष लगेंगे, पच्चीस बट्टा में चार वर्ष लगेंगे। अब चूंकि हमारे को यहाँ पर किस प्रकार से ऑप्शन क्या दिए हैं उसको एक बार चेक कर लो। ऑप्शंस के अंदर कोई भी इस प्रकार का ऑप्शन हमें नहीं दिख रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, पच्चीस के अंदर चार का भाग देते हैं। देखिए जब चार का भाग दोगे तो आठ, सॉरी छह बार भाग जाएगा, चौबीस आएगा, तो पीछे क्या बच गया, एक बच गया। जब आप इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखते हैं, मिश्रित भिन्न या फिर मिश्र भिन्न में लिखते हैं इसको, तो छह सही एक बट्टा चार हम लोग लिखते हैं। तो सब छह साल तो सीधे हो गए, छह वर्ष तो सीधे सीधे हो ही गए। अब पीछे एक बट्टा चार वर्ष और हैं। अगर एक वर्ष के अंदर बारह महीने होते हैं तो एक बट्टा चार को हम लोग बारह से गुणा करते हैं तो तीन महीने और हो गए, ठीक है, तीन महीने और हो गए। तो छह वर्ष और तीन महीनों के अंदर ये अपना काम हो जाएगा। ए अपना एकदम सही उत्तर है। ये आपको आ गया समझ में? चलिए हम लोग बात करते हैं दसवें प्रश्न के बारे में। क्या कहता है हमारा दसवां प्रश्न? दस मीटर लंबी, आठ मीटर ऊंची और अठारह सेंटीमीटर मोटी एक दीवार बनाने के लिए कितनी ईंटें चाहिए यदि एक ईंट का माप 30 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर का है। ठीक है, अब आपको पता है कि जब ईंट की बात होती है, दीवार की बात होती है, पत्थर की बात होती है, तो वहां पर हम वॉल्यूम निकालते हैं। क्या निकालते हैं? वॉल्यूम निकालते हैं, आयतन निकालते हैं, आयतन निकालते हैं। अब किसका निकालेंगे भाई साहब? यहां पर हम लोग घनाभ का आयतन निकालेंगे। घनाभ जो होता है ना, क्यूबॉइड, क्या कहते हैं? क्यूबॉइड। क्यूबॉइड कुछ इस प्रकार से दिखता है, है ना। क्यूबॉइड एक इस प्रकार से बनी हुई आकृति होती है, इसको आप दीवार भी बोल सकते हैं। ठीक है, अब इसको आप दीवार भी बोल सकते हैं, इसको आप ईंट भी बोल सकते हैं। जो ईंट होती है उसका शेप भी कुछ इस प्रकार से होता है। ठीक है, अब कुल मिलाकर कितनी दीवार बनानी है उसका आप वॉल्यूम निकाल लो, एंड एक जो ईंट है उसका वॉल्यूम जो है उसको निकाल लो और उसके अंदर भाग दे दो, तो कितनी ईंटें चाहिए वो आपको मिल जाएगी। ठीक है, अब देखिए दीवार का वॉल्यूम निकालते हैं। अब ये मीटर के अंदर दिया गया है, मुझे इसे सेंटीमीटर में चेंज करना पड़ेगा क्योंकि जो ईंट है वो सेंटीमीटर में है। तो जब हम भाग देते हैं तो ऊपर और नीचे दोनों और जो इकाई होती है यूनिट वो सेम होनी चाहिए। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, दस मीटर बराबर हो गया दस हजार, सॉरी एक हजार हो गया ना, एक हजार सेंटीमीटर। ठीक है, आठ मीटर बराबर हो गया आठ सौ सेंटीमीटर। ठीक है, अठारह सेंटीमीटर तो भाई साहब अठारह सेंटीमीटर मुझे ऑलरेडी दिया हुआ है। ठीक है, अब इन सबको गुणा कर दीजिए क्योंकि एक जो घनाभ होता है क्यूबॉइड उसका वॉल्यूम होता है लंबाई गुणा ऊंचाई गुणा चौड़ाई। ठीक है, लंबाई गुणा ऊंचाई गुणा चौड़ाई, लंबाई ऊंचाई चौड़ाई। ठीक है, सबको गुणा कर लो। चलिए एक हजार गुणा में आठ सौ गुणा में अट्ठारह। अब इसके अंदर हमें भाग देना है, भाग किसका देना है? ईंट का जो शेप है क्या है बेटा, तीस इंटू आठ इंटू छह। ठीक है, तीस इंटू आठ इंटू छह। ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, आठ एकम आठ और सौ बार भाग जा चुका है। आ, तीन एकम तीन, तीन छंग अट्ठारह, छह से छह हमने काट दिया, तो पीछे क्या बचा, सौ इंटू में सौ, मतलब कि दस हजार ईंटों की हमें जरूरत होगी उस दीवार को बनाने के लिए। ठीक है भाई, तो दस हजार ईंटें मतलब कि ए अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, ग्यारहवां प्रश्न। देखिए बीस माइनस बीस बट्टा बीस गुणा आठ बराबर एक्स है, तो एक्स का मान क्या होगा, एक्स का वैल्यू क्या होगा, वो अपने से पूछा गया है।
चलिए ये भी निकालते हैं। सबसे पहले हम लोग भाग करते हैं, ठीक है भाई। सो 20 माइनस, अब भाग किया तो 20 के अंदर जब 20 का भाग देते हैं तो क्या आता है, एक आता है। चलिए अब उसके बाद हम लोग करते हैं गुणा, उसके बाद हम लोग करते हैं गुणा। तो गुणा किया तो क्या आ गया, 20 में से 8 गया बराबर x आ गया, तो x बराबर क्या आ गया, 12। 12 हमारा x का वैल्यू आएगा, सी अपना एकदम सही उत्तर है। चलिए अभी हम लोग बात करते हैं आज के हमारे 12वें प्रश्न के बारे में। 12वां प्रश्न क्या कहता है, देखिए बड़ा ही अच्छा प्रश्न है ये भी, ठीक है। तो क्या है, छह बट्टा में सोलह बट्टा में दस बट्टा में छह माइनस दो बट्टा में बारह के साथ हमें दस बट्टा सोलह को जोड़ना है। क्या आएगा देखिए, सबसे पहले क्या कीजिए, आप इसको काटिए। काटते तो क्या आता है, तीन बट्टा में आठ यहाँ आ गया, पांच बट्टा में तीन यहाँ आ गया, एक बट्टा में छह यहाँ आ गया और दो बट्टा में आठ यहाँ आ गया। तो कुल मिलाकर मेरे पास क्या आ गया, तीन बट्टा में आठ बट्टा में पांच बट्टा में तीन माइनस एक बट्टा में छह, ठीक है, एंड प्लस दो बट्टा में आठ, ये अपना हो गया। चलिए अभी हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट इसके और आगे। सबसे पहले हम लोग कोष्टक को सॉल्व यहाँ पर करते हैं, ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो ब्रैकेट को जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो तीन बट्टा में आठ बट्टा में एलसीएम आ गया छह, तीन का भाग दिया दो, दो पंजे दस माइनस एक प्लस दो बट्टा में आठ। अच्छा दो बट्टा में आठ है तो हम इसको एक बट्टा में चार भी लिख सकते हैं, ठीक है भाई, एक बट्टा में चार हम इसको भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक बट्टा में चार ये आ गया। चलिए अब हम लोग इसको और आगे सॉल्व करते हैं। अब देखिए आपको अभी तक इस पूरे ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं हम लोग। ब्रैकेट के अंदर क्या आ गया, नौ बट्टा में छह आ गया, ठीक है, नौ बट्टा में छह आ गया एंड फिर हमें एक बट्टा चार को जोड़ना है, फिर फाइनली हमें एक बट्टा चार को भी जोड़ देना है। चलिए जोड़ते हैं इसको, क्या आएगा, तीन से इसको काट दीजिए, ठीक है, तो तीन बट्टा में आठ बट्टा में तीन तिया नौ, तीन दूने छह प्लस एक बट्टा में चार। अब इसको और आगे सॉल्व करते हैं भाई, चलिए इसको और आगे सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा। अब देखिए ये यहाँ पर भाग का चिन्ह है, जब आप इसको गुणा का चिन्ह करते हो तो ये उल्टा हो जाएगा, ठीक है। सो तीन बटा में आठ गुणा में दो बटा में तीन हो जाएगा एंड प्लस में एक बटा चार तो है ही है, ठीक है। सो तीन से तीन कैंसिल हो गया, दो एकम दो, दो चौके आठ, ठीक है। तो एक बटा चार प्लस एक बटा चार है ना, यहाँ पर भी आ गया एक बटा चार और वहां पर भी आ गया एक बटा चार, तो दो बटा में चार मतलब कि एक बटा में दो अपना उत्तर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी के अंदर एग्जैक्टली मैच कर रहा है, एक बटा दो, वन अपॉन टू। चलिए अभी हम लोग बात करते हैं और हमारे नेक्स्ट थर्टीन नंबर क्वेश्चन के बारे में। एक्स का वह मान जिसके लिए निम्न कथन सत्य है, ठीक है। अब ये अपने को दिया गया है, इसका हमें उत्तर निकालना है, क्या उत्तर होगा वो अपने से पूछा गया है। चलिए हम लोग निकालते हैं।
इसको और इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो तेरह पंजे पैंसठ, पैंसठ और नौ चौहत्तर, seventy four. So seventy four upon में थर्टीन मल्टीप्लाइड बाई थर्टीन अपॉन में सेवन डिवाइडेड बाई, अब ये ब्रैकेट है यहाँ पर तो पांच बट्टा में नौ इंटू में एक्स बट्टा में आ जाएगा छह बट्टा में पांच। चलिए इक्वल में आ गया बराबर में, तेरह से तेरह कैंसिल, सो चौहत्तर बट्टा में सात यहाँ आ गया, डिवाइडेड में क्या आ जाएगा, कोष्टक को सॉल्व किया तो फाइव एक्स अपॉन में नाइन आ गया, ठीक है भाई, कोष्टक को पूरा सॉल्व ही कर दो, फाइव एक्स अपॉन में नाइन आ गया, बराबर में मुझे छह बट्टा में पांच मिलना चाहिए। चलिए अभी मैं यहाँ पर क्या करता हूं, इस डिवाइड को मैं मल्टीप्लाई में चेंज करता हूं, तो क्या होगा, चौहत्तर बट्टा में सात गुणा में ये उल्टा हो जाएगा, नौ बट्टा में पांच एक्स बराबर में छह बट्टा में पांच। चलिए अभी मैं इसको और आगे सॉल्व करता हूं तो क्या आएगा, आप देखिए कैंसिल तो कुछ हो नहीं रहा, लेकिन इस पांच से आप इस पांच को काट सकते हैं। इसको इसके अंदर तीन का भाग दिया दो आया, इसके अंदर तीन का भाग दिया आ गया तीन, ठीक है। अब क्या मिल गया, चौहत्तर इंटू में तीन बट्टा में सात इंटू में एक्स इज इक्वल टू आ गया मेरे पास दो। चलिए अब मुझे वैल्यू किसका निकालना है, एक्स का, तो मैं एक्स को उस साइड लेके जाता हूं, तो चौहत्तर इंटू में तीन बट्टा में सात, ये दो इस साइड आता है नीचे एंड बराबर में आ जाएगा एक्स, ठीक है भाई। अब मैं इसको काटता हूं तो क्या आएगा मेरे पास, पैंतीस और दो सैंतीस, है ना भाई। सो सैंतीस यहां आ गया है ना। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, सात या इक्कीस, तीन तिया नौ और दो ग्यारह, सो एक सौ ग्यारह बट्टा में सात मेरा उत्तर होना चाहिए। देख लेते हैं, एक सौ ग्यारह बट्टा में सात मतलब कि ए हमारा एकदम एग्जैक्टली सही उत्तर हो जाता है। चलिए अभी हम लोग बात कर लेते हैं चौदहवें प्रश्न के बारे में, फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में। 175 ग्राम के 10% का 5% बराबर है, 175 ग्राम के 10% का 5% बराबर कितना होगा। चलिए 175 ग्राम है, 175 कहाँ भाई, ओहो हो, ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों का सही है, ठीक है भाई। तो हिंदी वाले बच्चे आपका उत्तर, आपका प्रश्न ये नहीं ये है, ठीक है भाई। इस क्वेश्चन को आप थोड़ा कंसीडर कीजिए कि 178 के 178 के 178 ग्राम के 13% के 13% के 8% का मान क्या होगा, ये अपने से पूछा गया है, ठीक है भाई। तो इसका वैल्यू आपको नहीं, इसका वैल्यू निकालना है। चलिए अब 178 है, इसका क्या है भाई, इसका है अपने पास 13%। चलिए भाई साहब 13 अपॉन में 100 मल्टीप्लाई में इसका है 8%, तो 8 अपॉन में 100, ठीक है। अभी हम लोग इसका और आगे निकालते हैं, क्या आएगा मेरे पास, चार पचास दो पच्चीस, ठीक है, ये पचास यहां पर आ गया। चलिए अब 178 इंटू में 13, अपॉन में 50 इंटू में 25, इतना ग्राम होना चाहिए। चलिए अब इसको और आगे सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि हमारा उत्तर जो है वो पॉइंटों में आएगा, ग्राम जो है वो पॉइंटों में आएगा, तो भाई साहब उत्तर तो पूरा निकालना पड़ेगा। चलिए हम लोग निकालते हैं इसको भी, कोई बात नहीं। देखिए अभी आप इसको लिख सकते हैं 178 इंटू थर्टीन अपॉन में 5 इंटू ट्वेंटी फाइव इंटू वन जीरो, क्योंकि मैंने 50 को इसके अंदर चेंज कर दिया। अब एक्चुअली होगा क्या कि अपना थोड़ा उत्तर और इजी आएगा। कैसे आएगा? अब इसको तो भाई साहब आपको मल्टीप्लाई करना ही करना पड़ेगा। चलिए तो एक सौ अठहत्तर इंटू तेरह करते हैं सबसे पहले, आठ या चौबीस, सात या इक्कीस और दो तेईस, तीन एकम तीन दो पाँच, आठ सात एक चार, ग्यारह का एक हासिल लगी एक, छः तेरह का तीन हासिल लगी एक और दो, टू थ्री वन फोर, ये अपना यहाँ पर आ गया। सो टू थ्री वन फोर अपना यहाँ आ गया। Then हम लोग क्या करते हैं, इसको और इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस आता है। सो एक सौ पच्चीस इंटू में दस आ गया। इस दस को आप हाल फिलहाल छोड़ दो, इसका भाग हम बाद में दे देंगे, ठीक है। दस का भाग हम लोग बाद में दे देंगे। अभी हाल फिलहाल हम लोग तेईस सौ चौदह के अंदर एक सौ पच्चीस का भाग दे देते हैं। जब आप भाग दोगे तो एक बार भाग गया, एक सौ पच्चीस आया, ठीक है। इकतीस में से पच्चीस जब जाता है तो पीछे बचता है छह एंड सौ ये बच गया, एक सौ छह बच गया, चार हमने और लगा लिया। अब हम लोग जब एक सौ पच्चीस का भाग देते हैं तो करीब आठ बार भाग जाएगा, मेरे ख्याल से तो आठ बार ही जाएगा भाई साहब। एक सौ पच्चीस इंटू आठ करते हो, आठ पंचो चालीस, आठ दूनी सोलह और चार बीस, आठ एकम आठ दो दस, एक हजार बार लगभग भाग जा रहा है, मतलब एक हजार मिलेगा हमें आठ बार भाग देने के ऊपर। पीछे बच गया चौसठ। अब भाई साहब भाग नहीं जा रहा है तो यहाँ पर आ गया पॉइंट, यहाँ पर लगाया जीरो। अब भाग भाई साहब जाएगा हमारे पास, आ, अब भाग कितनी बार जाएगा, करीब पांच, पांच बार भी नहीं जाएगा, हाँ पांच बार तो जाएगा ही जाएगा, पांच बार, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस आता है ना, तो एक सौ पच्चीस को जब आप पांच से गुणा करते हैं तो शायद छह सौ पच्चीस आएगा। पांच, पचपन पच्चीस, पाँच दस दो बारह, पाँच एकम पाँच एक छः, छह सौ पच्चीस आ गया भाई साहब, ठीक है, छह सौ पच्चीस ये आ गया। तो पीछे हमारे पास क्या बच जाता है, छह सौ पच्चीस के बाद जब हम लोग इसमें से माइनस करते हैं तो पीछे बच गया पंद्रह, ठीक है भाई साहब। अब पीछे बच गया पंद्रह, जीरो लगाया तो एक बार और जाएगा, ठीक है भाई। तो अठारह पॉइंट इक्यावन लगभग अपना ये आ रहा है। दस का भाग अभी तक हमने नहीं दिया है, दस का भाग हमें और देना है। तो करीब करीब देखिए अठारह पॉइंट इक्यावन तो मेरा अभी यहाँ पर आ रहा है, अठारह पॉइंट इक्यावन है ना। अब इसके अंदर और देना है भाग इसका दस का, जो कि मैंने छोड़ा था। जब ये भाग दोगे तो ये वन पॉइंट एट फाइव वन आ जाएगा। सो वन पॉइंट एट फाइव लगभग ये अपना उत्तर हो गया, ये अपना एकदम सही उत्तर है।
चलिए हम लोग बात करते हैं आज के हमारे पंद्रहवें प्रश्न के बारे में, फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन 50 के लिए बराबर नहीं है? कौन सी इक्वेशन, कौन सा समीकरण 50 के बराबर नहीं है? चलिए 100 में से देखिए, अब 100 में दो का भाग दिया 50 आ गया, 100 में से 50 गया तो 50 आ गया, भाई साहब ये तो बराबर है। चलिए इसकी बात करते हैं, 45, 20 के अंदर चार का भाग दिया पांच आ गया, पांच के अंदर 45 जोड़ा तो भाई साहब 50 यहाँ पर भी आ रहा है, ठीक है। 40 यहाँ पर है, पांच दूने दस, ठीक है, दस और ये हो गया 40, इसके अंदर से गया जीरो रह गया तो भाई साहब 50 तो यहाँ पर भी आ रहा है। यहाँ पर बात करते हैं, 50 ये हो गया, दो ये हो गया, बावन आ रहा है, 52 आ रहा है, जो कि गलत है, इसलिए अपना उत्तर डी हो जाता है। चलिए हम लोग बात करते हैं आज के हमारे सोलहवें प्रश्न के बारे में, सिक्सटींथ नंबर क्वेश्चन के बारे में। जिस किसी को उत्तर आ रहा है भाई कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ, और लाइक आपके भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट्स है तो वो भी बताओ। इस वीडियो को शेयर करो, लाइक करो। चलिए भाई, एक वर्ग और एक आयत के परिमाप समान हैं। यदि वर्ग की भुजा 16 मीटर है और आयत की लंबाई 18 मीटर है तो आयत की चौड़ाई कितनी होगी? देखिए दोनों का जो परिमाप है वो समान है, सेम है। देखिए रेक्टेंगल जो होता है, आयत जो होता है, उसका परिमाप होता है आ, दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, लेंथ इंटू लेंथ और वृत्त को जोड़ा जाता है। वर्ग जो होता है स्क्वायर, उसका होता है फोर इंटू में भुजा मतलब कि साइड, ठीक है। अभी ये क्या कह रहा है कि दोनों का बराबर है। चलिए भाई साहब, दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई और चार इंटू में भुजा, दोनों के दोनों बराबर है, ठीक है, बराबर है। तो अब ये कह रहा है कि आ, वर्ग की भुजा है 16 मीटर की, चलिए, और ये जो है इसकी लंबाई 18 मीटर, सो दो इंटू अट्ठारह प्लस चौड़ाई बराबर चार इंटू में सोलह, क्योंकि भुजा हमें सोलह दी हुई है। अब ये पूछ रहा है कि इसकी चौड़ाई कितनी है। चलिए हम लोग निकाल देंगे। <clears throat> छत्तीस प्लस दो इंटू चौड़ाई इज इक्वल टू चार इंटू में सोलह, ठीक है। अभी हम लोग निकालते हैं दो इंटू में चौड़ाई को, दो इंटू में चौड़ाई क्या आएगी, छत्तीस में से माइनस हो जाएगी, तो चार इंटू में सोलह माइनस छत्तीस। चलिए अभी हम लोग इसको और आगे निकालते हैं, तो चौड़ाई बराबर क्या आ जाएगा, चौड़ाई बराबर आ जाएगा चार इंटू में सोलह माइनस में छत्तीस बटा में आ जाएगा दो। चलिए अभी हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर चार को बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है भाई साहब, चार को नहीं दो को बाहर निकाल लो यहाँ से, तो दो को बाहर निकाल लिया, दो नीचे हो गया। अब दो यहाँ पर जैसे कि हमने निकाला तो दो इंटू में सोलह ये आ गया, माइनस में छत्तीस ये आ गया, ठीक है। तो सोलह दूने बत्तीस, बत्तीस में से छत्तीस गए, ओहो ये तो माइनस में आ गया भाई, माइनस में कैसे आ गया, आंसर्स में क्या क्या है, आ, दोनों के परिमाप समान है, वर्ग की भुजा सोलह मीटर है, ठीक है। अभी हम लोग एक बार वेरीफाई कर लेते हैं कि कहां पर कोई अगर गलती हुई है कि नहीं हुई है, या फिर हो सकता है कि क्वेश्चन ही गलत हो, ठीक है।
दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, चार इंटू भुजा, अट्ठारह मीटर हमने यहाँ डाल दिया, सोलह मीटर हमने वहां डाल दिया, अठारह दूनी छत्तीस होता है, दो इंटू चौड़ाई यहाँ पर आ गया मेरे पास, बराबर में आ गया सोलह चौका चौसठ, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर मान लेता हूँ, ठीक है, इसको वैसे मैंने कोई चेंज किया नहीं है ज़्यादा, है ना। अभी हम लोग इसको और आगे लेकर के चलते हैं। अब छत्तीस है तो छत्तीस को मैं उस साइड लेकर के जाता हूँ, ठीक है, तो माइनस में हो गया छत्तीस, अठारह दो छत्तीस हो गया, ठीक है। सो सोलह चौका चौसठ में से छत्तीस गए, है ना, ठीक है। अभी यहीं से हमारी कहीं ना कहीं गलती हो रही हो, हो रही होगी, ठीक है। अभी यहीं पर गलती है, दो इंटू चौड़ाई है, ठीक है, दो इंटू चौड़ाई है, बराबर में क्या है, सोलह चौका चौसठ, है ना, चौसठ माइनस छत्तीस, सबसे पहले तो ये निकालो, तो क्या आएगा, चौड़ाई बराबर क्या आ जाएगा, चौसठ में से छत्तीस गए, अगर छियासठ में से छत्तीस को निकालते हैं तो पीछे बचते हैं तीस, मतलब कि अट्ठाईस ही आ गया। अब चौड़ाई निकालने मतलब कि दो का भाग दे तो मतलब कि चौदह मीटर की इसकी चौड़ाई आएगी, चौदह मीटर मतलब कि फोर्टीन मीटर, ये अपना ऑप्शन नंबर जो बी है ये अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं सत्रहवें प्रश्न के बारे में। एक पार्क 2500 मीटर लंबा और 1250 मीटर चौड़ा है। एक साइकिल सवार को इस पार्क के चार चक्कर लगाने हैं, डेढ़ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से उसे कितना समय लगेगा। A park is 2500 meters long and 1250 meters wide. A cyclist has to take four rounds of the park. How much time he will take to uh, at the speed of 1.5 kilometer per hour? देखिए दूरी बट्टा में चाल वाला आपको फॉर्मूला पता ही होगा, साथ ही साथ आपको पेरीमीटर निकालना आता होगा। पेरीमीटर क्या होता है बेटा? पेरीमीटर क्या होता है? परिमाप निकालना। किसका परिमाप निकालना है? पार्क का। पार्क क्या है बेटा? आयत के रेप शेप में है, रेक्टेंगल के शेप में है, ठीक है, आयत के शेप में है, ठीक है भाई। चलिए अभी हम लोग क्या करते हैं इसको, अभी हम लोग क्या करते हैं, इसकी लंबाई है 2500, चौड़ाई है 1250। तो परिमाप निकालने का फॉर्मूला क्या कहता है, दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। तो दो इंटू लंबाई है मेरे पास 2500, चौड़ाई है मेरे पास 1250, ठीक है। तो कुल मिलाकर मुझे मिल गया दो इंटू, ये हो गया अपना सत्ताईस सौ, सैंतीस सौ पचास, ठीक है, सैंतीस सौ पचास आ गया, ठीक है। ये अपना कुल मिलाकर उसका परिमाप हो गया, लेकिन उसको चार चक्कर लगाने हैं। कितने चक्कर? चार चक्कर। तो भाई साहब चार इंटू में दो इंटू में सैंतीस सौ पचास, ये उसका, उसको इतना दौड़ना है, ये मीटर में है, ठीक है। लेकिन अपनी स्पीड है 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा। अगर किलोमीटर में है तो अपने को इस मीटर को भी किलोमीटर में चेंज करना पड़ेगा भाई साहब, सबसे पहले तो ये बात है। अब समय का फॉर्मूला क्या है? दूरी बट्टा में चाल, दूरी बट्टा में चाल। चाल है मेरे पास 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा, दूरी है मेरे पास ये जो कि मीटर के अंदर दी गई है। तो ये हो गया आठ इंटू में सैंतीस सौ पचास।
बट्टा में मुझे करना पड़ेगा एक हजार, तो ये किलोमीटर में चेंज हो गया। अब इसी के अंदर मुझे भाग देना है 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा का, जो मुझे समय निकाल के दे देगा। चलिए अभी हम लोग क्या करते हैं, जीरो से जीरो काटते हैं। इस जीरो को काटा तो ये पॉइंट उठकर यहाँ आ गया। कुल मिलाकर क्या बच गया, आठ इंटू में सैंतीस, सॉरी ये आ गया थ्री सेवेंटी फाइव, दस इंटू में पंद्रह, ठीक है। अब दो से काटा, सॉरी चार से काटा, आ, दो से काटा चार आ गया, दो से काटा पांच यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब पांच एकम पांच, पांच सात तो पैंतीस है ना, सात तो पैंतीस, पांच पच्चीस, पचहत्तर ऊपर आ गया। पंद्रह के पंद्रह, तीन पैंतालीस, चौका साठ, पाँच पचहत्तर, पाँच चौक बीस, ठीक है। सो बीस घंटे का समय लगेगा उसको, बीस घंटे का समय लग जाएगा। बी अपना एकदम सही उत्तर है, बीस घंटे का समय लगेगा। चलिए अभी हम लोग बात करते हैं अठारहवें प्रश्न के बारे में। इसके अभाज्य गुणनखंड क्या है, प्राइम फैक्टराइजेशंस क्या है। देखिए प्राइम फैक्टराइजेशंस बारह सौ अस्सी, लाइन खींची, सबसे पहले दो का भाग दीजिए सबसे छोटी संख्या का, तो ये 640 आ गया। फिर से दो का भाग दीजिए 320 आ गया। फिर से दो का भाग दीजिए 160 आ गया। फिर से दो का भाग दीजिए 80 आ गया। फिर से दो का भाग दीजिए 40 आ गया। फिर से दो का भाग दीजिए 20 आ गया। फिर से दो का भाग दीजिए 10 आ गया। फिर से दो का भाग दीजिए पांच आ गया। पांच का भाग दीजिए खत्म हो गया, ठीक है। तो ये हमारे हैं अभाज्य गुणनखंड इसके। तो क्या क्या है, दो दो दो, देखिए एक दो तीन, सॉरी एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ बार तो पांच दिया गया है, ठीक है। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और फिर पांच दिया गया है, ठीक है भाई साहब। तो डी अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। चलिए अभी हम लोग बात करते हैं उन्नीसवें प्रश्न के बारे में। निम्नलिखित व्यंजक का निकटतम परिणाम पूर्ण संख्या में है। निकटतम हमें बताना है, नियरेस्ट हमें बताना है। चलिए भाई हम लोग नियरेस्ट बताते हैं, निकटतम बता देते हैं। 20.6 गुणा में 5.2 माइनस 8.1 गुणा में 5.7 माइनस 5.1 गुणा में 4.2। चलिए भाई साहब सबसे पहले इनका गुणा करते हैं, फिर इसका और इसका गुणा करते हैं, फिर इसका और इसका गुणा करते हैं, फिर हम लोग इनको माइनस करते हैं। चलिए भाई 20.6 गुणा में मुझे करना है 5.2, ठीक है। तो 12 दो दूनी चार, छह पंचौरी तीस, पाँच दूनी दस, दो एक सात। चलिए दो पॉइंट है तो दो मतलब कि एक सौ सात पॉइंट एक दो, ये तो आ गया सबसे पहले वाले का, इसका आ गया एक सौ सात पॉइंट एक दो, ठीक है। अब इसका कर देते हैं आठ पॉइंट एक गुणा में पांच पॉइंट सात, ठीक है भाई। तो सात एकम सात, सात सात उनपचास, आठ सात छप्पन, ठीक है, छप्पन यहाँ पर आ गया, पांच एकम पांच, आठ पंजो चालीस, ठीक है, सात ग्यारह का एक हासिल लगी एक, छह चार, मतलब कि दो के बाद पॉइंट है, मतलब छियालीस पॉइंट सत्रह, ठीक है, तो सो छियालीस पॉइंट सत्रह ये आ गया। एंड पाँच पॉइंट एक इंटू चार पॉइंट दो है, तो दो एकम दो, पाँच दूने दस, चार एकम चार, पाँच चौक बीस, दो है, चार है, एक है, दो है, दो बार पॉइंट आ गया, मतलब इक्कीस पॉइंट बयालीस, ठीक है भाई, इक्कीस पॉइंट बयालीस ये आ गया। अब हम लोग क्या करते हैं, एक सौ सात पॉइंट बारह में से सबसे पहले माइनस करते हैं छियालीस पॉइंट एक सात को, ठीक है भाई साहब, छियालीस पॉइंट एक सात को सबसे पहले हम लोग माइनस कर लेते हैं। चलिए, तो क्या आएगा, बारह में से पांच सात गया, पीछे बचा पांच, ठीक है, यहां पर बच गया था मेरे पास जीरो, इससे मैंने लिया मांग कर एक, दस में से एक गया, पीछे बचा नौ, ठीक है, अभी छह में से छह गया जीरो, दस में से चार गया, पीछे बचा छह, तो साठ पॉइंट पिचानवे मेरे पास बचा है, उसमें से भी मुझे माइनस करना है, क्या माइनस करना है, इक्कीस पॉइंट बयालीस, इक्कीस पॉइंट बयालीस मुझे अभी तक माइनस करना है। पांच में से तीन गया, सॉरी दो गया, पीछे बचा तीन, पांच यहां पर बच गया, दस में से एक गया, पीछे बचा नौ, पांच में से दो गया, पीछे बचे तीन, उनतालीस पॉइंट पांच तीन, उनतालीस पॉइंट पांच तीन लगभग मेरा उनतालीस उत्तर होता है। उनतालीस नहीं होगा, अपना उत्तर होगा चालीस। क्या होगा भाई, चालीस होगा। चालीस क्यों होगा, क्योंकि उनतालीस पॉइंट पांच तीन आ रहा है ना, उनतालीस पॉइंट पांच तीन। देखिए पॉइंट के जस्ट बाद वाला जो अंक होता है वो अगर आ, पांच से छोटा है, मान लीजिए यहां पर अगर चार आया होता तो फिर हम इसको यही लिखते, लेकिन अगर यहां पर पांच छह सात आठ या नौ है तो हम इसके जस्ट पास वाले में एक अंक जोड़ देते हैं। इसके पास कौन है, नौ है, तो नौ में एक अंक जोड़ेंगे तो ये दस हो जाएगा। ये अगर दस होगा तो ये उसके पास जो एक आया है ये इसको दे देगा, तो कुल मिलाकर चालीस अपना उत्तर हो जाएगा। ये मैंने आपको बता दिया है अप्रोक्सीमेशंस ऑफ एक्सप्रेशंस, ये एक चैप्टर है आपका, उसके अंदर मैंने आपको समझाया हुआ है कि भाई ये क्यों होता है ऐसा प्रोसेस, ठीक है भाई, जो कि हमारे कंप्लीट कोर्स के अंदर समझाया हुआ है। चलिए अभी हम लोग बात करते हैं बीसवें प्रश्न के बारे में। बीसवें प्रश्न क्या कहता है, हम अपने गंतव्य स्थान पर चार सही एक बटा चार घंटे यात्रा करने के पश्चात छह बजकर पंद्रह मिनट पीएम पर पहुंचे। हमने यात्रा कितने बजे आरंभ की थी, कितने बजे हमने यात्रा मतलब कि जर्नी को स्टार्ट किया था, ठीक है। चलिए चार सही एक बटा चार मतलब कि चार प्लस एक बटा चार घंटे का समय लिया गया है, मतलब चार घंटे तो ये हो गए। अब एक घंटे के अंदर साठ मिनट होते हैं, तो एक बटा चार इंटू साठ मिनट मतलब कि पंद्रह मिनट ये हो गए, ठीक है। तो भाई साहब चार घंटे और पंद्रह मिनट पहले ये रवाना हुए थे, चार घंटे पंद्रह मिनट पहले, और छह छह बजकर पंद्रह मिनट पे पहुंचे हैं। भाई साहब छह बजकर पंद्रह मिनट में से चार घंटे पंद्रह मिनट को माइनस कीजिए, सो जीरो जीरो दो, ठीक है, दो बजे वो रवाना हुए थे, दो पीएम को वो रवाना हुए थे, ना कि दो एएम को, क्योंकि यहाँ पर भी अगर पीएम दिया गया है तो अगर बारह बजे से पहले जाओगे तो, तो फिर भाई हो सकता है कि आपको वहां पर एएम मिले, लेकिन अभी यहाँ पर अपना उत्तर ये हो जाता है। ठीक है भाई, इसके बाद हम लोग बात करते हैं लैंग्वेज मतलब कि भाषा के बारे में। आइए, एंड हाँ लाइक जरूर कीजिएगा।
हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. बात करते हैं इस गद्यांश के बारे में, जो एक कहानी है वो कह रही है कि बहुत पुरानी बात है, अग्रोपट्टी। अग्रोपट्टी में एक ग्वाला रहता था। तो अग्रोपट्टी किसी जगह का नाम है, ठीक है। ग्वाला मतलब जो गाय का दूध निकालता है उसे ग्वाला कहते हैं। जो गायों को रखने वाला क्या कहलाता है? ग्वाला कहलाता है। उसका नाम था चंदे। क्या नाम था बच्चों ग्वाले का? चंदे, ठीक है। ग्वाले की पत्नी का नाम था सरला। ग्वाले की पत्नी का नाम था सरला और पति का नाम क्या था? चंदे। तो चंदे और उसकी जो चंदे जो था किसका हस्बैंड था? सरला का था, ठीक है बच्चों। और दोनों किस गांव में रहते थे? दोनों रहते थे अग्रोपट्टी के अंदर। कहां रहते थे बच्चों? अग्रोपट्टी के अंदर। ये जगह का नाम है अग्रोपट्टी, ठीक है। वह बहुत चतुर और लालची था, ठीक है। वह बहुत चतुर और लालची थी, था नहीं, लालची थी। अब थी, थी जो शब्द है वो स्त्रीलिंग के लिए आ रहा, तो चंदे लालची था या सरला? तो सरला जो थी वो कैसी थी? बहुत ही <laughs> चतुर थी। कैसी थी बच्चों? बहुत ही चतुर। चतुर भी थी और साथ में कैसी थी? लालची औरत थी। चतुर और लालची औरत थी। कौन थी चतुर और लालची औरत? चंदे की पत्नी। क्या नाम था? सरला। ओके। हम वह हमेशा चंदे को दूध में पानी मिलाने को कहती, और चंदे जब दूध निकालता तो सरला उसको कहती इसमें थोड़ा पानी जोड़ दो, पानी इसके अंदर मिला लो। लेकिन चंदे ऐसा कभी नहीं करता था। एक दिन चंदे गाय दूह रहा था, तो चंदे बैठा हुआ था गाय दूहने के लिए। मान लो ये, ठीक है, ये गाय है, ठीक है, ये गाय के चार पैर है, ये गाय के दो सींग है, ये कान है, और ये गाय को दूह रहा है। कौन दूह रहा है? चंदे दूह रहा है। यहाँ बैठा हुआ है चंदे, गाय का दूध निकाल रहा है चंदे। अब क्या हुआ, गाय दूह रहा था, उसी समय ऊपर उड़ रहे कौवे के मुंह से एक रोटी का टुकड़ा छूटकर गाय की पीठ पर आ गिरा। ऊपर से कौवा जा रहा था, उसका टुकड़ा जो है क्या हुआ, शायद काव काव कुछ भी बोला होगा, गाय की पीठ पे आके, जैसे कौवा इधर से उड़ के जा रहा था, इसके मुंह से टुकड़ा कहाँ आके गिर गया? गाय की पीठ के ऊपर आके गिर गया। अचानक गिरा तो गाय क्या हो जाएगी, यूं कूदने चौंक गई है ना। तो गाय की पीठ पर आ गिरा और गाय चौंक गई और तेजी से उछल पड़ी। अब गाय उछली तब क्या हुआ, उछलने के कारण गाय का एक पैर चंदे के दाएं हाथ, जो दाहिना हाथ होता है, राइट हैंड, ये दाएं हाथ दाएं हाथ के हाथ में लगा उसका पैर और उसका हाथ टूट गया। तो चंदे का दाहिना हाथ जो है वो टूट गया, इसलिए इसने इसको लात मारी। अब दूध दुहने से लेकर दूध बेचने तक, दूध बेचने जाने तक का सारा काम सरला के जिम्मे आ पड़ा। सब कुछ कौन करती थी? सरला करती थी। वही दूध निकालती थी और वही दूध बेचती थी। अब सरला दूध में पानी मिलाने लगी। सरला दूध में क्या मिलाने लग गई? पानी मिलाने लगी तथा बेचने के बाद बचे फालतू पैसे को अपने पास जमा करने लगी। ये फालतू पैसे कौन है? जो उसने दूध के अंदर पानी डाल के इकट्ठा किए थे, वो फालतू पैसे। इस तरह एक महीना बीत गया। अब सरला के पास ढेर सारे पैसे जमा हो गए। एक महीना बीत गया, अब ढेर सारे पैसे जमा हो गए। फिर उसने क्या किया बच्चों, एक दिन सरला ने उन पैसों से एक सुंदर सी नथ खरीदी। नाक में पहनने वाला एक गहना होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, नथ बोलते हैं। नथ खरीदी। नथ खरीद कर पहनने के लिए सरला ने नदी में बनी अपनी परछाई, उसके पास शायद शीशा नहीं था, तो नदी में जो परछाई थी, ठीक है, उसमें से देखकर नथ पहनने की कोशिश की। परछाई का सहारा लिया। परछाई को देखकर जब वो नथ पहनने लगी थी कि नथ नदी में गिर गई। पहनते वक्त हाथ से फिसल गई और नथ कहाँ गिर गई? नदी में गिर गई। सरला के अथक, मतलब खूब सारे भरपूर प्रयास करने पर भी, तो इसके लिए एक शब्द है अथक, अथक प्रयत्न के बाद भी उसे वह नथ नहीं मिली। वो सोचने लगी कोई बात नहीं, पानी का पैसा पानी में चला गया, क्योंकि पानी डाल डाल के ही तो उसने क्या है ज्यादा रुपए इकट्ठा किए थे। अब लास्ट में वो नथ खरीदी थी उससे और वो नथ जाकर वापस किसमें मिल गई बच्चों? पानी में मिल गई। ठीक है, अब पछताए तो होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अब वो यही कह सकती है। ठीक है, अब इसके इससे रिलेट जुड़े हुए प्रश्नों के बारे में बात करते हैं। ग्वाला कहाँ का रहने वाला था? बरसपट्टी, चांदपुर पट्टी, अग्रोपट्टी या अललपट्टी? तो इसका उत्तर है अग्रोपट्टी। अग्रोपट्टी कौन रहता था? चंदे और उसकी बीवी सरला। ग्वाले की पत्नी का नाम क्या था? ग्वाले की पत्नी का नाम सरला था, ना कि चपला, विमला, शीतला। ठीक है बच्चों, गाय क्यों चौंक गई थी? ठीक है, कौए के मुंह से मांस का टुकड़ा पीठ पर गिरने के कारण, तो मांस का टुकड़ा नहीं गिरा था, किसका गिरा था? रोटी का टुकड़ा पीठ पर गिरने के कारण, कौए के चिल्लाने के कारण या कौए के पीठ पर बैठ जाने के कारण? तो नहीं, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बी इसका सही उत्तर होगा। जो कौए के मुंह से रोटी का जो टुकड़ा था वो कहां आके गिर गया था? गाय के पीठ के ऊपर आके गिर गया था। और चंदे के दाहिने हाथ के ऊपर क्या हो गई थी? लग गई थी।
ठीक है, दाएं हाथ के ऊपर लग गई थी। अब चंदे की कहाँ की हड्डी टूटी? दाएं हाथ की, बाएं हाथ की, दोनों हाथ की, पीठ की? तो दाएं हाथ की उसकी हड्डी टूट चुकी थी। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है कि सरला किस चीज में अपनी परछाई देखते हुए नथ पहनने लगी? ठीक है, क्या वो तालाब में देख रही थी या थाली में देख रही थी या शीशे में देख रही थी या नदी में देख रही थी? तो हमने अभी पढ़ा कि वो नदी में देख रही थी, जिसके कारण वो हाथ से फिसल कर वो नदी में गिर गई। ठीक है, नथ खरीदी, नथ खरीद कर पहनने के लिए सरला नदी के पास बनी, अपनी परछाई का सहारा लिया। नदी में बनी जो परछाई उसका सहारा लिया और नदी में ही लास्ट में वो गिर गई। पानी का पैसा पानी में। चलो बढ़ते हैं अगली कहानी में। चलिए, इसमें बात हो रही है महात्मा बुद्ध के बारे में, उनके जीवन के बारे में। तो आइए देखते हैं क्या दे रखा है। ईसा पूर्व छठी शताब्दी, ठीक है, ईसा पूर्व छठी शताब्दी मतलब ईसा के जन्म से 600 साल पहले, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में, एक शताब्दी में 100 साल होते हैं, तो छठी शताब्दी मतलब ईसा से 600 साल पहले, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में एक महान धार्मिक नेता का जन्म हुआ जिनका नाम गौतम बुद्ध, और जिन्होंने आगे चलकर बौद्ध धर्म की स्थापना की। ठीक है, ये वर्धमान महावीर के समकालीन थे, मतलब जब इनका जीवन काल चल रहा था उस समय महावीर जी का भी जीवन काल चल रहा था, उनका जीवन काल लगभग समान था। उनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। उनके बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। किनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था? ठीक है, तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। उनका जन्म पांच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व नेपाल की तराई में स्थित कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी नामक ग्राम में हुआ था। उनका जन्म कहाँ हुआ था? नेपाल के अंदर लुम्बिनी नामक जो जगह है वहां पर हुआ था। ठीक है, उनके पिता शुद्धोधन शाक्य गण के मुखिया थे। वो वहां के क्या थे बच्चों? मुखिया थे। उनका नाम क्या था? शुद्धोधन था। उनकी माता का नाम माया था। पिता का नाम शुद्धोधन, माता के नाम क्या था? माया था, और खुद का नाम था सिद्धार्थ, जो कौशल राजवंश की थी। तो इसकी उनकी माता जी कौन से राजवंश की थी? कौशल राजवंश की थी। ठीक है, बचपन से ही सिद्धार्थ एकांत प्रिय थी। कैसे थे? एकांत प्रिय, ज्यादा मेलजोल नहीं रखते थे किसी के साथ, चिंतनशील, हर चीज के बारे में चिंतन करते थे, सोच विचार करते थे, और कोमल स्वभाव के थे, बहुत ही सरल स्वभाव के थे, झगड़ालू प्रवृत्ति के नहीं थे। संसार के दुखों को देखकर उनका हृदय करुणा और दया से भर जाता था। उनका हृदय किस चीज से भर जाता था? संसार के दुखों को देखकर। ठीक है, संसार के दुखों को देखकर उनका हृदय करुणा और दया से भर जाता था।
ठीक है, वे इन दुखों के निवारण, मतलब इनका क्या उपाय हो सकता है, दुखों से कैसे निजात पा सकते हैं, दुखों के निवारण का उपाय उपाय ढूंढते रहते थे। 16 वर्ष की आयु में ही उनका विवाह यशोधरा नामक कन्या से हुआ। तो उनकी पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा। ठीक है, माता का नाम माया, पिता का नाम शुद्धोधन, खुद का नाम सिद्धार्थ, पत्नी का नाम यशोधरा, और जिसके गर्भ से राहुल नामक पुत्र का जन्म हुआ और बेटे का नाम राहुल। ठीक है, परंतु ये वैभव वैभव विलास, ये जो उनके पास संपत्ति थी, ऐसो आराम थे, ठीक है, राजकुमार सिद्धार्थ को सांसारिक बंधनों में ना बांध सके, मतलब संसार में ही खोए रहे, क्या हो रहा है संसार में, संसार की चीजों का उपयोग करना, लुत्फ लेना, उसी में रहना, इन सब में उन सिद्धार्थ जी को बांध नहीं पाया। इसी कारण उन्होंने गृह त्याग कर दिया, अपने घर को छोड़ के चले गए। ठीक है, राजकुमार होते हुए भी भोग विलास के बंधन का परित्याग कर मुक्ति मार्ग की खोज में निकल पड़े। और जो भोग विलास, जो कुछ भी सेवा वगैरह सब कुछ उनको छोड़ गए, जो इतने सारे नौकर चाकर होते हुए भी मुक्ति की मार्ग में खोज, मुक्ति के मार्ग की तरफ, मुक्ति के मार्ग की खोज में निकल पड़े कि इस संसार से रोगों से मुक्ति कैसे मिलेगी, दुखों से मुक्ति कैसे मिलेगी। गृह त्याग की इस घटना को बौद्ध लोग महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। इस घटना को जब सिद्धार्थ अपने घर को छोड़कर मुक्ति के मार्ग के लिए आगे बढ़े तो उसको क्या कहते हैं बच्चों? महाभिनिष्क्रमण, महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। ठीक है बच्चों, बहुत दिनों तक उन्होंने सन्यासी सा जीवन व्यतीत किया, बिल्कुल साधु सन्यासी जैसे रहते हैं वैसे उन्होंने अपना जीवन व्यतीत किया। पीपल के वृक्ष के नीचे वैशाख मास की पूर्णिमा के दिन उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। चैत्र के बाद आता है चैत्र, फिर वैशाख। साल जो हमारा होता है वो चैत्र से शुरू होता है, फिर उसके बाद में वैशाख जो आता है उस माह में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। जिस स्थान पर उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई उसे आज भी हम बोध गया के नाम से जानते हैं। तो जैन ये भी इस नाम से जाना जाता है जहां पर उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में 80 वर्ष की आयु में कुशीनगर में गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई। तो उनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी? कुशीनगर में। ठीक है, कितने वर्ष की आयु में? 80 वर्ष की आयु में। उनके द्वारा प्रतिपादित धर्म बौद्ध धर्म कालांतर में संपूर्ण विश्व में प्रचलित हुआ और पूरे आगे का जो भी समय आया उसके अंदर पूरे विश्व के अंदर ये फैलता गया, चाहे वो चीन हो, चाहे नेपाल हो, ठीक है, श्रीलंका हो, हर जगह बौद्ध धर्म फैला हुआ था। हिंदुस्तान में भी कई जगह बौद्ध धर्म फैला हुआ था, लेकिन बाद में कई और राजा वगैरह आए थे, उन्होंने वापस हिंदू धर्म का प्रचार किया, तो अब हिंदू धर्म भी स्थापित है। तो बच्चों, महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो महात्मा बुद्ध का जो जन्म हुआ था पांच ईसा पूर्व, ठीक है, हुआ था, या फिर 563, तो पांच ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है, जो कि छठी शताब्दी थी ईसा पूर्व। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बी। ठीक है, अब इसका सही उत्तर ये भी सही है, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में भी, तो ईसा पूर्व छठी सदी ईसा पूर्व ये भी सही है, ठीक है। तो इसके हिसाब से बी और सी दोनों होना चाहिए, लेकिन ज्यादा ये सही है, ठीक है, एग्जैक्ट है। अगला प्रश्न जो है हमारे पास, महात्मा बुद्ध किनके समकालीन थे? तो वर्धमान महावीर के समकालीन थे, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सी। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है हमारे पास, प्रश्न नंबर अड़सठ, महात्मा बुद्ध का विवाह किससे हुआ? तो महात्मा बुद्ध का जो विवाह था, आ, उनकी पत्नी का जो नाम था क्या था बच्चों? रूपमती, विशाखा, राजमता, राजमती देवी नहीं, यशोधरा नाम की स्त्री से उनका विवाह हुआ था। यशोधरा नाम की कन्या से हुआ था इनका विवाह। इनकी पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा, और बेटे का नाम क्या था? राहुल। बुद्ध के गृह त्याग की घटना को बौद्ध धर्म के अनुयायी क्या कहते हैं? तो महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? महाभिनिष्क्रमण। ठीक है बच्चों, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। और हमारा अंतिम प्रश्न है इस गद्यांश का कि महात्मा बुद्ध क्यों दुखी रहते थे? संसार के रोगों से, तो रोग के बारे में यहाँ बताया नहीं, संसार के दुखों से और शोक से वो दुखी रहते थे, संसारिक भोग विलास से दुखी, या उपयुक्त ए और बी दोनों। ठीक है, तो इसमें कहीं रोग के बारे में बताया नहीं, वैसे तो दोनों होना चाहिए, लेकिन गद्यांश के हिसाब से अगर हम जाएं तो यहाँ पर लिखा है संसार के दुखों को देखकर उनका हृदय करुणा और दया से भर जाता था, और ये जो दुख है इन दुखों के निवारण का उपाय ढूंढते रहते थे। तो दुखों और शोक से, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों? बी हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले गद्यांश की तरफ जो कि श्री रविंद्रनाथ जी टैगोर के बारे में है। इसके बारे में क्या दे रखा है कि रविंद्रनाथ टैगोर हमारे देश के एक महान कवि, नाटककार और चित्रकार थे। मतलब कविताएं लिखते थे, नाटक लिखते थे और चित्र बनाया करते थे। उन्होंने अपने द्वारा रचित कविता के माध्यम से भारतीयों में नई जागृति पैदा कर दी, नई मतलब सोच पैदा कर दी। ठीक है, उनके अंदर एक नया विचार पनपा, पैदा कर दिया। उन्होंने अपना संपूर्ण जीवन राष्ट्र को समर्पित कर दिया। किसको समर्पित कर दिया? राष्ट्र को, क्योंकि उस समय देश जो है अंग्रेजों की गुलामी में था। देश की स्वतंत्रता प्राप्ति में उनका महत्वपूर्ण योग था, क्योंकि कलम में भी बहुत शक्ति होती है। उनके द्वारा रचित जन गण मन राष्ट्रगान के रूप में प्रत्येक राष्ट्रीय त्योहार में हम सभी के द्वारा गाया जाता है और बच्चे तो विद्यालय में रोज गाते हैं। आपका जन्म 1861 ईस्वी में हुआ था, तो ये उनके बारे में बताने का तरीका है कि आपका जन्म ये हुआ था, इस तरह से भी बताया जाता है किसी महान व्यक्तित्व के बारे में। आपकी प्रतिभा अतुलनीय है। आपको साहित्य के क्षेत्र में 1913 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया। ये पहले ऐसे भारतीय थे जिन्हें क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार मिला था। आपकी रचनाओं में राष्ट्र प्रेम, मतलब राष्ट्र के प्रति जो प्रेम है उसकी झलक प्रदर्शित होती है। ठीक है, तो ये तरीका है कि आपको आपको बोलकर प्रेजेंट में, वर्तमान में उनके बारे में बताना। ठीक है, आपने बंगाल के बोलपुर नामक शहर में एक विद्यालय की स्थापना की जो शांति निकेतन के नाम से विख्यात है। तो उन्होंने एक विद्यालय की स्थापना की और उस विद्यालय का नाम क्या है बच्चों? शांति निकेतन। ठीक है, कहां पर इस विद्यालय की स्थापना की? बोलपुर नामक शहर के अंदर। ठीक है, संप्रति में मतलब तत्काल में, अभी करंटली ये विद्यालय एक प्रख्यात विश्वविद्यालय बन गया है। जो ये स्कूल था एक यूनिवर्सिटी बन गया है, विश्वविद्यालय बन गया है। रविंद्रनाथ टैगोर का पूर्व नाम रविंद्रनाथ चट्टोपाध्याय था या फिर रविंद्रनाथ ठाकुर भी कहते थे, जो ब्राह्मण फैमिली से थे। टैगोर ने टैगोर की उन्हें उपाधि मिली थी और तभी से उनका नाम रविंद्रनाथ टैगोर पड़ गया। वैसे महात्मा गांधी जी ने इन्हें गुरुदेव नाम से संबोधित किया था। ठीक है, और एक अंग्रेज ने इनको सर भी सर नाम से भी संबोधित किया था। उन्होंने अपनी सारी रचनाएं करीब करीब बंगला में ही लिखी है और उसके पश्चात उनका अनुवाद अंग्रेजी में भी किया गया है। मुख्यतः उन्होंने बंगाली में लिखा है, बाद में उसका अनुवाद अंग्रेजी में भी किया गया है। आपकी मृत्यु हमारी स्वतंत्रता प्राप्ति से छह वर्ष पूर्व, इनकी मृत्यु जो है हमारी भारत देश की जो स्वतंत्रता आ, मिली थी या आज़ादी मिली थी उससे छः वर्ष पूर्व हुई थी, तो हमें उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली थी, तो उससे छः वर्ष पूर्व मतलब उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। अब बात करते हैं इनके प्रश्नोत्तर के बारे में। टैगोर का जन्म किस वर्ष में हुआ? 1910 में, 1861 में, अठारह में, 1860 में। तो इनका जो जन्म हुआ था बच्चों, यहाँ पर देखते हैं, 1861 ईस्वी में हुआ था। इसका उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों? बी हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। टैगोर को नोबेल पुरस्कार कब और किस क्षेत्र में मिला? तो टैगोर को नोबेल पुरस्कार 1913 ईस्वी में मिला था और साहित्य के क्षेत्र में मिला था, ना कि अर्थशास्त्र, दर्शन शास्त्र, बाकी कुछ नहीं। ठीक है, तो आपको साहित्य के क्षेत्र में 1913 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार मिला था। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, रविंद्रनाथ टैगोर ने बंगाल के बोलपुर नामक स्थान पर, ठीक है, बोलपुर नहीं, यहाँ पर बोलपुर लिखा है, चलो बोल या बोल जो कुछ भी है, नामक स्थान पर विद्यालय की स्थापना की। उस विद्यालय का क्या नाम है? तो उस विद्यालय का नाम था बेटा शांति निकेतन। क्या नाम था बच्चों? शांति निकेतन था। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सी, शांति निकेतन। आ रहा है समझ में? ठीक है, अगला प्रश्न है हमारे पास कि टैगोर ने अपनी रचनाएं मुख्यतः किस भाषा में लिखी है? हिंदी, बंगला, अंग्रेजी या फिर उर्दू? तो उन्होंने बंगला भाषा में लिखी थी, बाद में उसका अनुवाद अंग्रेजी में भी किया गया था। और इस गद्यांश का अंतिम प्रश्न है कि भारत देश के राष्ट्रगान की रचना किसने की? तो श्री रविंद्रनाथ टैगोर जी ने की थी। भारत ही नहीं, बांग्लादेश की भी की थी। ठीक है बच्चों, और इनके द्वारा की गई रचना में से कुछ रचनाओं का उपयोग श्रीलंका के राष्ट्रगान के लिए भी उपयुक्त हुई है मेरे हिसाब से। अगली एक कहानी है चींटे जी और टिड्डे जी के बारे में। तो एक था चिंटा और एक था टिड्डा और दोनों थे पड़ोसी। चिंटा और टिड्डा पड़ोसी थे, वे एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न थे, मतलब उनका स्वभाव एक दूसरे से बिल्कुल क्या था, अलग था। चिंटा और उसका परिवार बहुत परिश्रमी था, बहुत मेहनत करता था। किसका? चिंटे का परिवार। वे लोग सारा दिन मेहनत करते थे, वे चावल, चीनी, आटा ये सब इकट्ठा करते थे, जितनी जरूरत हो उतना खाते और बाकी सब संग्रह कर लेते थे। जितनी जरूरत थे उतना ही खाते थे ताकि जी सकें और बाकी सब इकट्ठा कर लेते थे। चींटियों को बिना काम के घूमने या गप्पे लड़ाने की फुर्सत नहीं थी। चींटियों को बिना आ, काम के घूमने या गप्पे लड़ाने की आदत नहीं थी। दूसरी ओर टिड्डे के परिवार के लोग अपने समय का एक एक क्षण मस्ती में गुजार गुजारते। हर क्षण किसमें गुजारते? मस्ती में गुजारते। जब मौसम अच्छा होता तो वे पार्टियों में जाते और नाचते गाते रहते। वे चींटियों का मजाक उड़ाते। ठीक है, जो कोई मौज मस्ती नहीं करती थी। ठीक है, अब जो जो कोई मौज मस्ती नहीं करते थे, दिन भर काम करते रहते थे, उनका मजाक उड़ाते थे। कौन उठाते थे? टिड्डे के परिवार। बेचारी चींटियां मेहनत करती रहती थी। उस साल सर्दियों में कड़ाके की ठंड पड़ी, मतलब बहुत कड़कड़ कड़कड़ शरीर कड़का जाए ऐसा कड़ाके की ठंड पड़ी, बहुत तेज ठंड पड़ी। कड़ाके की ठंड का अर्थ है। टिड्डे और चींटियां बाहर जाकर भोजन की तलाश नहीं कर सकते थे क्योंकि बहुत ज्यादा ठंड पड़ रही थी बच्चों। टिड्डियों के पास तो भोजन था ही नहीं क्योंकि उन्हें कुछ भी बचाकर रखा ही नहीं था। जो कुछ होता था मौज मस्ती में उड़ा देते थे और बेचारी जो चींटियां थी वो खाने को एकत्र करती थी। श्रीमान टिड्डा जी और श्रीमान चींटे जी से बोले, ठीक है, क्या बोले उनके पास जाकर, क्या आप मुझे कुछ खाना दे सकते हैं? क्या आप मुझे कुछ खाना दे सकते हैं? क्यों ऐसा क्यों कहा? क्योंकि उनके पास कुछ बचा ही नहीं था। किन के पास नहीं बचा था? टिड्डियों के पास कुछ बचा ही नहीं था। मेरा परिवार भूखों मर रहा है। किसने कहा भूख से मर रहा है परिवार? टिड्डे जी ने कहा। किसको कहा? चींटे जी से कहा। श्रीमान चींटे जी ने वापस कहा, मैं दे सकता था, मतलब मैं आपको खाना दे सकता था, पर मैंने कठिन परिश्रम किया है, बहुत कठिन परिश्रम किया है। ये भोजन मेरे पास मेरे और मेरे परिवार के लिए, मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए है। सारे बसंत और गर्मी के मौसम में तुम लोग क्या करते रहे? जब हम मेहनत करते तुम लोग क्या करते रहे? तब श्रीमान टिड्डा जी ने कहा, मौसम इतना सुहाना था, हम सारे मौसम नाचते गाते ही रहे, सारे मौसम नाचते गाते ही रहे। श्रीमान चींटा जी बोले, तो जाओ और जाड़ा भी नाचने में बिता दो, जो सर्दी का मौसम है उसको भी नाचने में बिता दो। सर्दी के मौसम को भी जाड़ा भी कहते हैं। याद रखो, कठिन परिश्रम आसान तो नहीं है, पर उसका फल जरूर मीठा होता है। कठिन परिश्रम करना आसान नहीं है, लेकिन उसका फल बड़ा ही मीठा होता है बच्चों। तो ये थी कहानी जिसका हमें यही सार मिलता है कि हमें कठिन परिश्रम अवश्य करना चाहिए, चाहे वो कितना ही कठिन क्यों ना हो, लेकिन उसका फल जो होगा वो अवश्य मीठा होगा। तो चींटे का जो परिवार था कैसा था? आलसी था, मौज मस्ती वाला था, कठोर और परिश्रमी था, नाचने वाला था। चींटा का परिवार जो था वो बहुत ही परिश्रमी था, है ना बच्चों। जो टिड्डा का परिवार था वो क्या करता रहता था? मौज मस्ती करता रहता था। जाड़े के मौसम में क्या हुआ? टिड्डे पार्टी में गए, कड़ाके की कड़ाके की ठंड पड़ी हुई थी, कहाँ गए पार्टी में? ठीक है बच्चों। उसके बाद में टिड्डों के पास बहुत भोजन था, टिड्डे जोश और मजे में थे, टिड्डे भूख से बेहाल थे। तो बच्चों <laughs> कड़ाके की ठंड में टिड्डे जो है भूख से बेहाल थे, उनके पास बिल्कुल भी भोजन नहीं था, कम नहीं बिल्कुल भी भोजन नहीं था।
अगला प्रश्न है बच्चों हमारा कि अनुच्छेद में किस शब्द का अर्थ इकट्ठा करना है? तो एकत्र करने का अर्थ है इकट्ठा करना। एकत्र करने का अर्थ क्या है बच्चों? इकट्ठा करना, ना कि रख लेना, परिश्रम करना या काम करना। एकत्र करने का मतलब है इकट्ठा करना। अगला प्रश्न है कि चींटियों ने टिड्डे की मदद क्यों नहीं की? क्योंकि चींटियां लालची थी या वे निर्दयी थी, जिस पे दया नहीं आ रही थी टिड्डे पे, वो अपने सारा भोजन अपने पास रखना चाहती थी, या फिर वे टिड्डे को सबक सिखाना चाहती थी। बिल्कुल कि आप तुम हर समय न मौज मस्ती करते रहते थे, अब तुम्हारे तुम्हें तभी सबक मिलेगा जब तुम्हें भोजन नहीं प्राप्त होगा। और अंतिम प्रश्न है इस गद्यांश का कि कहानी से आपको क्या संदेश मिलता है? ठीक है, कुछ खाना संग्रह करो, मौज मस्ती करो, कठिन परिश्रम करना आसान नहीं पर इसका फल मीठा होता है, केवल कठिन परिश्रम परिश्रम करना ही अच्छा है। तो नहीं बच्चों, इसका क्या होगा कि कठिन परिश्रम करना जो है आसान तो नहीं है पर इसका फल मीठा होता है। तो ये थे गद्यांश और उनसे जुड़े हुए प्रश्न। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे समझ में आया होगा। इसी तरह से पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।
घिरे हुए अंधियारे को अब हम दूर भगाएंगे। घिरे हुए अंधियारे को अब हम दूर भगाएंगे। ज्ञान की ज्योत जलाएंगे, हम ज्ञान की ज्योत जलाएंगे।